Good afternoon everybody, let's crack UPSC CSE Hindi में आप सभी का भरपूर स्वागत है। आज उस विषय का शुभारंभ और अंत करना चाहते हैं जो आपके सबसे ज्यादा चहीते विषयों में से एक रहा। कई सारे विद्यार्थी art and culture के मैराथन की काफी लंबे समय से डिमांड कर रहे थे और क्योंकि art and culture में एक बेहतर कक्षा यूट्यूब पर सामान्यतः उपलब्ध न होने के कारण इसकी डिमांड कुछ ज्यादा भी थी। हम पूरा प्रयास करेंगे कि art and culture का यह रिवीजन केवल रिवीजन ना रहे बल्कि एक आपको क्लैरिटी लाकर दे सके, चीजें आपको समझा सके और उसके माध्यम से आपके art and culture में आने वाले प्रश्नों को आप हल कर सके। लगभग तीन घंटे सवा तीन घंटे की क्लासेस है ये, पर फिर वही वादा है कि हो सकता है क्लास के दो हिस्से करने पड़ जाए, एक तीन घंटे का मैराथन फिर एक तीन घंटे का मैराथन, दो भले ही क्लास हो जाए, लेकिन हम चाहते हैं कि art and culture पर एक प्रॉपर रिवीजन, एक प्रॉपर आपके सामने कंटेंट उपलब्ध हो सके ताकि जो विद्यार्थी किताबों को पढ़कर बोर हो चुके हैं उन्हें एक बेहतर तरीके का विकल्प मौजूद कराया जा सके। <clears throat> वैसे तो art and culture पर आप चाहे तो संसद टीवी पर जो एक प्रोग्राम था जिसके तहत भारत के कला और संस्कृति का वर्णन किया गया था उसे भी कवर कर सकते हैं, लेकिन आपका रिवीजन इसी कक्षा से होगा। दो बड़ी बातें पुनः बता दूं, यह रिवीजन श्रृंखला है, कोई यह अपने दिमाग में न रखे कि केवल छह घंटे की क्लास में यूपीएससी का art and culture कवर हो जाता है, कोई नहीं करा सकता छह घंटे में। यह रिवीजन के पर्पस से उस सभी कंसेप्ट के हाईलाइट पॉइंट्स को कवर करने के मकसद से तैयार किया गया है। और दूसरा, यदि कोई भूल चूक होती है तो आप उसे कमेंट्स करके सुधार करते हुए कमेंट्स करेंगे और ये समझेंगे कि शायद टाइपिंग मिस्टेक या फिर मास्टर के बोलने में कुछ गलती हुई होगी, बट उसे ऐसा न सोचेगा कि जानबूझकर मास्टर ने गलत करवाया होगा। तो शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के।
आज का मैराथन art and culture, कला और संस्कृति। आइए शुरुआत कर रहे हैं हम लोग। संक्षिप्त में पहले मैं आपको फिर थोड़ा सा दो मिनट का समय लूंगा। आप अपने तैयारी की शुरुआत हमारे साथ भारत की सबसे बड़ी Educator टीम के साथ कर सकते हैं। कीमतें बढ़ने वाली हैं, अनअकैडमी का Subscription प्राइस इंक्रीज होने वाला है। कब होगा एग्जैक्टली नहीं पता, बट जल्द ही होगा। हम चाहेंगे कि यदि आप अपना Subscription लेना चाहते हैं तो प्राइस बढ़ने से पहले MKLIVE refer code use करते हुए Subscription सिक्योर कर लीजिए। इस समय सीएसई एश्योर जो ऑफर चल रहा है, यदि दो साल का या उससे ज्यादा का Subscription आपने लिया और आपका चयन नहीं हुआ तो आपको एक साल का Subscription फ्री दिया जाएगा। यदि आप चाहते हैं तो यह बेहतर विकल्प है 2024-25 के स्टूडेंट्स के लिए। दो साल का Subscription एक साल फ्री मिल जाएगा यदि चयन नहीं होता है तो। और यदि आप इस समय Subscription ले लेते हैं तो आपको लगभग सात हजार पांच सौ रुपए वाली हर आइकॉनिक Subscription पर प्रैक्टिस बुकलेट फ्री दी जा रही है, जिसमें 2013 से 2020 के पूरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, अनअकैडमी कॉम्बैक्ट क्वेश्चन हैं, 10,000 से ज्यादा टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी उसमें अवेलेबल मिलेंगे। MKLIVE रेफर कोड है। अनअकैडमी पर किसी भी प्रकार का Subscription हो, टेस्ट देना हो, आप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट इस टेस्ट को। Unacademy all India prelim mock test 22 मई को होने जा रहा है पांच शहरों में, दिल्ली, प्रयागराज, जयपुर, पुणे और हैदराबाद। ये टेस्ट पूरी तरह से फ्री होते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन आप वैसे दोनों ही दे सकते हैं। MKLIVE refer code use करना है इस टेस्ट को देने के लिए। आइकॉनिक Subscription में personal coach, mains question answer, practice study planner का ऑप्शन होता है और 0% इंटरेस्ट के साथ ईएमआई के ऑप्शन से भी तैयारी कर सकते हैं। डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग session के लिए एक पूरी टीम आपके पास अवेलेबल रहेगी, आप कभी भी उनसे डाउट सॉल्व कर सकते हैं। 25 मई से कई सारे नए बैच आ रहे हैं, हमारा बैच 13 जून से आ रहा है। साथ ही साथ ऑप्शनल के कई सारे नए बैच आने वाले हैं, आप इन बैच के माध्यम से भी अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। अनअकैडमी ही क्यों चुने? क्योंकि आपको अपनी मर्जी के टीचर से पढ़ने का मौका मिलता है, अपने अकॉर्डिंग आप ऑप्शनल को चेंज भी कर सकते हैं। साथ ही साथ बहुत सारी फैसिलिटीज, फ्लेक्सिबिलिटी टाइम की, तैयारी के लिए कंप्लीट गाइडेंस प्रोग्राम और भी कई सारी चीजें आपको इसमें मिलती हैं। प्रिंटेड मटेरियल भी आपको अवेलेबल होता है।
MKLIVE Unacademy पर किसी भी प्रकार के Subscription में यूज होने वाला कोड है। शुरुआत कर रहे हैं art and culture की। बिल्कुल बिल्कुल पांच घंटे नहीं, हम तो चाहेंगे कि आज ही खत्म कर दिया जाए। हमारी टीम को भी मैंने बता दिया है कि क्लास को पूरा कंप्लीट करने का ही मकसद रखे, क्योंकि अब इतनी लंबी क्लास इसीलिए ले रहे हैं ताकि विषय कंप्लीट हो जाए। दो दिनों में हमने बहुत कुछ विषय, सोमवार के बाद आप देख रहे होंगे मंगलवार को, बुधवार को, गुरुवार को, शुक्रवार को, आज का जो दिन है, कंटिन्यूअसली आप लोगों के रिवीजन के मकसद से ही हम काम कर रहे हैं। तो मैं तो तैयार हूं, आप लोग तैयार रहिएगा। क्लास को शुरू करने से पहले बारह पंद्रह दिन बचे हुए हैं। यूट्यूब पर फिर से जादुई चीजें बताने वाले लोग आएंगे, फिर वो कहेंगे कि पंद्रह दिनों में जानिए कैसे पूरा रिवीजन करें, पंद्रह दिनों में आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए। अब हो गया ये महान शख्स पंद्रह दिनों के बाद आपको आगे की रणनीति नहीं, फिर अगले साल की रणनीति पर आ जाएगा। तो थोड़ा बचिएगा, बिल्कुल शांत मन से केवल रिवीजन चलने दीजिए। अपनी कॉपी किताबें या अपने नोट्स, जो सब्जेक्ट वीक है उसे पढ़िए। पूरी मैराथन क्लासेस, दो दो बार मैराथन क्लास करिए, दो दो बार। जी महोदय, दो बार आपको पढ़ना चाहिए मैराथन क्लास के माध्यम से। और मैं आपको एक चीज बता दूं, भले ही आप माने या न माने, आप ये भी कह सकते हैं कि मास्टर गुरूर के साथ कह रहा है, जितना इस महीने भर में मटेरियल मैंने आपको दे दिया ना, उतना मटेरियल मुझे आप बता देना कमेंट्स करके कि किसी मास्टर ने, किसी इंस्टीट्यूट ने, किसी संस्था ने, किसी कोचिंग क्लास ने आपको पैसे देकर भी उपलब्ध करा दिया हो। तो बस आपसे मेरी विनती यही है कि आप भी उतना ईमानदारी से पढ़िए, क्योंकि इतना समरी करना, इतना शॉर्ट में रिवाइज कर देना, इतने शॉर्ट में सारी चीजों को अवेलेबल करा देना साधारण नहीं है। दस दस मिनट का वीडियो होता ना, अगर न्यूज का बनाने का कि दस मिनट में ये न्यूज बता दी तो लाखों व्यू आ जाएंगे, लेकिन जहां तीन चार घंटे विषय पर बोलना पड़ता है, वहां मास्टर की वास्तविक क्षमताएं पता चल जाती हैं। शायद हो सकता है कई लोग मेरी बात से सहमत हो या असहमत हो, लेकिन इतना तो तय है कि इन डेढ़ महीनों में जो चीजें आपको मिल गई हैं वह आपके लिए शुद्ध रूप से वरदान है। आप यूपीएससी की जगह पर सीएपीएफ, सीडीएस, एनडीए की तैयारी कर रहे हो या किसी स्टेट पीसीएस की, इन मैराथन क्लासेस का अलग से प्लेलिस्ट बना के रखना, क्योंकि ये मैराथन क्लासेस आपको सबसे बेहतर रिवीजन करा के दे सकती हैं। इकोनॉमिक्स का मैराथन भी होगा, बिल्कुल डरना नहीं है। इकोनॉमिक्स का मैराथन हम कंप्लीट करवाएंगे विथ करंट अफेयर। अभी एक सप्ताह और बाकी है जहां सब कुछ कवर होगा। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं विषय में कुछ शब्दों से। आज पहले तो हम वास्तुकला, आर्किटेक्चर और मूर्तिकला, स्कल्पचर को कंप्लीट करेंगे। आर्किटेक्चर का मतलब होता है भवनों के बारे में जानकारी। फिर आर्किटेक्चर में हम शहर नियोजन भी देख सकते हैं, भवनों के बारे में जानकारी जुटा सकते हैं। अब भवन का मतलब किसी आम आदमी का मकान तो जांचेंगे नहीं, हाँ, लेकिन राजा महाराजाओं के महल कैसे थे, मंदिरों का किस तरीके का निर्माण कलाकृति थी, किस तरीके से मंदिरों का डिजाइन बनाया गया था, मंदिरों में कौन से पत्थर उपयोग किए गए थे। जहां पर हम मूर्ति कला की बात करेंगे वहां पर किसी मूर्ति की सुंदरता, उसके आकार और उसके विभिन्न प्रकार के जो भी आयाम हो सकते हैं कि उसमें किस प्रकार का मटेरियल यूज किया गया, वह किस तरीके से चीजों को दर्शाने के लिए बनाई गई थी, क्या वो शांत भाव की थी या उसमें क्रोध दिखाई देता है। तो मूर्तियों के आधार पर हम अलग-अलग समय पीरियड के इन वास्तुकला और मूर्तिकला का अध्ययन करेंगे। फिर चित्रकला, संगीत, इन चीजों पर हम आएंगे। वास्तविक रूप में केवल वास्तुकला ही सबसे बड़ा है, अन्यथा आप देखेंगे कि मूर्तिकला हुआ, संगीत हुआ, चित्रकला हो गई, ये बहुत छोटा-छोटा सिलेबस है। तो अगर आज हमने वास्तुकला और मूर्तिकला भी बढ़िया से कवर कर लिया तो मान लीजिएगा कि 50% art and culture cover हो गया है। बाकी जो art and culture है वो ज्यादा टिपिकल और कठिन नहीं है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले कला। जब किसी कार्य को बड़े सुनियोजित ढंग से पूरा किया जाता है, जब किसी कार्य को योग्यता और विशिष्टता के साथ पूर्ण किया जाता है, तो वह कार्य कम संपन्न करने की प्रक्रिया कला कहलाती है।
जैसे कि आप लोग अपने मोबाइल पर टाइप करते हैं तो आपसे गलतियां और रफ्तार धीमी होती है, लेकिन जब कोई टाइपिस्ट इसी कार्य को करता है तो वह एक योग्यता और विशिष्टता के साथ कर पाता है। हम इसी को कह देते हैं कि वह उसकी कला है, उसका आर्ट है। जैसे कि शिक्षक हैं तो कुछ शिक्षक बताई गई बातों को, लिखी गई बातों को समझा पाते हैं और कुछ समझा नहीं पाते, तो यहां पर भी कला का ही सीधा संबंध है। जब कोई कार्य एक सुनियोजित ढंग के साथ, विशिष्टता के साथ, योग्यता के साथ संपन्न होता है तो वह कार्य कार्य ना होकर कला बन जाता है। तो सबसे पहले हम बातचीत करते हैं आर्ट की। किसी कार्य अथवा गतिविधि को विशिष्ट एवं सुनियोजित तरीके से करने का गुण, the quality of performing a task और activity in a specific and well plan manner. संस्कृति क्या है? जब यही कला आपकी बुद्धिमत्ता और विचारों के रूप में जुड़ती है, इससे आप अपनी बुद्धिमत्ता, इससे आप अपने गुणों को प्रदर्शित करने के लिए उपयोग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब कोई मूर्तिकार अपनी कला के माध्यम से समाज को एक संदेश देना चाहता हो, अपने कला के माध्यम से किसी प्रकार के बड़े कार्य पूर्ण करना चाहता हो, तो कहीं ना कहीं वहां पर संस्कृति जैसी चीज आ जाती है। कल्चर, कल्चर का मतलब होता है संवर्धन। जब कई प्रकार की कलाएं किसी स्थान पर संवर्धन करती हैं, वह अपने आप का विकास कर पाती है, तो निर्मित होती है संस्कृति की। और इस संस्कृति से पता चलता है कि उस समय किस तरीके के लोगों की मानसिकताएं थी, लोगों के विचार कैसे थे। संस्कृति वास्तविक रूप में वैचारिक पक्ष ज्यादा है, इसमें भौतिकता कम होती है। यह दर्शाने की प्रयास करता है कि व्यक्ति क्या सोचते थे। जैसे किसी स्थान पर यदि देवियों की मूर्तियां मिलती हैं तो यह माना जाएगा कि उस संस्कृति में महिलाओं का स्थान उच्च था, क्योंकि वह महिलाओं को सम्मान देने का प्रयास कर रहे हैं। तो संस्कृति एक तरीके के विचारिक पक्ष को ज्यादा दर्शाने की कोशिश करती है, वह एक उन्नत चीजों को दर्शाती है, वह एक बेहतर से बेहतर परिणाम लाने का प्रयास करती है।
तो संस्कृति हिंदी में, अंग्रेजी में कल्चर, कल्चर का लेटिन मतलब है कल्ट, कल्ट का मतलब होता है विकसित। जैसे कि आप लोग बायोलॉजी में कल्चर मीडियम कहते हैं, कल्चर मीडियम बायोलॉजी में संवर्धन माध्यम कहलाता है। तो जैसे कि एक माध्यम जहां पर चीजें तेजी से ग्रो कर सकती है, वैसे ही एक संस्कृति होती है जहां पर चीजें नहीं बल्कि मनुष्य बेहतर तरीके से जीवन यापन कर पाता है। यदि एक ऐसा माध्यम हम बना सकें जो मनुष्य के जीवन को न केवल सरल करे बल्कि उसके जीवन में एक तरीके का उत्थान करे, उसे बेहतर भोजन मिले, उसे बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मिले, उसका बेहतर तरीके से अपनी योग्यता को दर्शाने का उसे मौका मिले, तो हम कहेंगे कि हम एक उन्नत संस्कृति की और एक विकसित संस्कृति की बात कर रहे हैं, जहां मनुष्य को अपनी योग्यताओं को दबाना पड़े, जहां मनुष्य को एक बेहतर तरीके का मनुष्य जीवन ना मिल सके, हम कहेंगे कि वह संस्कृति निम्न स्तर की है। जैसे आप अफगानिस्तान का उदाहरण देख सकते हैं और वैसे ही आप अन्य प्रकार की संस्कृतियों को भी समझ सकते हैं। उत्तम या सुधरी हुई स्थिति को हम संस्कृति कहते हैं। एक ऐसा पर्यावरण जिसमें एक व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी बनता है और प्राकृतिक पर्यावरण को अपने अनुकूल बनाने की क्षमता अर्जित करता है। इसे ऐसा समझने की कोशिश करिएगा, इसे थोड़ा सा मैं प्रैक्टिकल समझाने की कोशिश कर रहा हूं। मान लीजिए कि मैंने बैक्टीरिया का एक कल्चर मीडियम बनाया, बैक्टीरिया के लिए मैंने कल्चर मीडियम बनाया, पर्याप्त रूप से उसमें न्यूट्रिशन डाला और उसका परिणाम हुआ कि बैक्टीरिया की तादाद बहुत ही कम समय में न केवल बेहतर तरीके से बढ़ी बल्कि काफी हेल्दी जीव निर्मित हुए। मान लीजिए किसी पौधे को मैंने कल्चर मीडियम में ग्रो कराया और वो काफी बेहतर तरीके से ग्रो कर सका, तो मीडियम को हम कहेंगे कि पोषण युक्त मीडियम है ये। तो वैसे ही यदि कोई मनुष्य किसी भी प्रकार के समाज में अपने आप को बेहतर तरीके से विकसित कर पाता है तो फिर वो पूरा वातावरण जो उसके विकास में काम करता है, उसके साथ रहने वाले लोग, उसकी सरकार या फिर उसका अपना व्यवहार, वो सब कुछ कल्चर माध्यम कहलाएगा, वही कल्चर कहलाता है। तो जब मनुष्य एक बेहतर सामाजिक प्राणी का उत्तरदायित्व निर्वहन करे तो हम मानेंगे कि वह एक बेहतर संस्कृति को दर्शा रहा है। कला, संगीत, साहित्य, वास्तुकला, शिल्पकला, दर्शन, धर्म, विज्ञान, ये उस संस्कृति के आयाम हैं। आयाम मतलब वह अगर मनुष्य काफी ज्यादा बेहतर जीवन जी रहा है तो वह बेहतर मूर्तिकार भी बन सकता है। यदि वह उसे अपना अधिकार, अपने स्वतंत्रताओं का उपयोग कर रहा है तो एक बेहतर वास्तुकार बन सकता है। यदि उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं है, उसके अपने चिंतनशीलता को आजादी है, तो एक बेहतर दार्शनिक बन सकता है। यदि उसको अपने प्रयोगों के माध्यम से चीजों को सत्यापित करने का मौका मिले तो वह एक बेहतर वैज्ञानिक बन सकता है। कोई भी संस्कृति किस आधारों पर मापी जाएगी कि वो संस्कृति अच्छी है या बुरी, या उस संस्कृति में उत्थान हुआ मनुष्य का या फिर उस संस्कृति ने मनुष्य का पतन किया, तो आप उस संस्कृति के दार्शनिक लोगों से बातचीत करिए, उस समय के वास्तुकारों को देखिए, उस समय के चित्रकारों को देखिए, उस समय के संगीतकारों को देखिए, उस जमाने के जितने भी बेहतरीन कलाकार थे उनको देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि वो संस्कृति मनुष्य के अनुकूल थी या मनुष्य के विपरीत। इतिहास में किसी भी कालखंड में मनुष्य के लिए कौन सा कालखंड अच्छा था और कौन सा कालखंड बुरा था, यदि ये जानना है तो राजाओं को मत पढ़िए, उससे ज्यादा अध्ययन करिए उस जमाने की कलाओं को, क्योंकि वही राजा बेहतर कलाओं का निर्माण कर सकता था जो बेहतर शासन कर सकता था, जो बेहतर मनुष्य का कल्याण कर सकता था। उस समय संस्कृतियां विकसित नहीं होती जब शासक बेहतर तरीके से मनुष्य का मानव अधिकार नहीं सौंप सकता। जैसे इसका उदाहरण देखते हैं जीवंत। आज अफगानिस्तान में आपको क्या लगता है कितने संगीतकार अफगानिस्तान में होंगे जो माने जाएंगे कि अद्भुत संगीतकार है? कितने वैज्ञानिक अफगानिस्तान में होंगे, कितने दार्शनिक अफगानिस्तान में होंगे, या अफगानिस्तान में मिलने वाले साहित्य, अफगानिस्तान में मिलने वाले कलाकारों से जब आप मिलेंगे तो आप कहेंगे कि सर ये तो बहुत लो लेवल के है, क्योंकि इनके पास तो बिल्कुल अपने गुणों को विकसित करने का मौका ही नहीं मिल पा रहा है। तो ये स्पष्ट करता है कि शासन व्यवस्था चरमरा गई होगी। तो यदि आपको जानना है कौन सा शासक उच्च कोटि का था, आपको जानना है किस शासक ने समाज में कल्याण के काम किए, तो आप उस शासक काल में कला और संस्कृति का अध्ययन कर लीजिए। आप उस कला और संस्कृति से बता सकते हैं कि उस शासन काल में नागरिकों का कैसा कल्याण हुआ होगा। ऐसा रेयरली होता है कि किसी शासन काल में नागरिक दुखी हो और कला संस्कृति अपने चरम सीमा पर पहुंच जाए, असंभव सी बात है, क्योंकि कला संस्कृति मनुष्य से निर्मित होती है न कि मशीनों से। इसलिए मनुष्य जीवन जब तक आनंदित और प्रफुल्लित नहीं है, कला का विकास संभव ही नहीं है। तो कला और संस्कृति का अध्ययन हमें इतिहास में उन गहरे राज को बताने में मदद करता है जो शायद एक सामान्य तरीके से इतिहासकार जान नहीं सकता था।
सभ्यता, सभ्यता थोड़ा सा अलग है। मानव समाज के एक सकारात्मक, प्रगतिशील और समावेशी विकास को इंगित करने के लिए प्रयोग होती है। सभ्यता का मतलब थोड़ा सा बुद्धिमत्ता की जगह पर हम कहेंगे कि भौतिकता से है। कैसे घरों में वह किस किस तरीके से जीवन यापन करते थे, वह अपने जीवन के लिए किस तरीके के भोजन का उपयोग करते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, या फिर उनका किस तरीके का जीवन जीने का ढंग था। क्या वो प्रकृति के संसाधनों का दोहन करते थे, शोषण करते थे, या फिर वो प्रकृति को बचाने की काम करते थे। वो सभ्यता। जैसे सिंधु घाटी संस्कृति नहीं कहते हम, सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं, क्योंकि इस संस्कृति के बारे में तब पता चलेगा ना जब हम वहां के जो अभिलेख हैं उसकी भाषा को पढ़ सके। तो हम आज भी सिंधु घाटी के बौद्धिकता को नहीं समझ पाते, हाँ, लेकिन उसके प्रमाण हमारे पास जो अवेलेबल हैं उससे हम उसकी सभ्यता, उसकी अमीरी, उसकी गरीबी को जान सकते हैं। सभ्यता वास्तव में अमीरी और गरीबी को दर्शाती है, लेकिन संस्कृति वास्तव में उसके उच्च और निम्न स्तर को दर्शाती है। जैसे आप अपने मोहल्ले में लोगों को देखिए, कुछ ऐसे लोग होंगे जिनकी बुद्धिमत्ता काफी बेहतर है, वहां वो अमीर है या गरीब इसका महत्व नहीं होता है, तो हम कहेंगे कि वह सांस्कृतिक पक्ष है। लेकिन जब हम लोगों को उनके अमीरी और गरीबी के आधार पर उसका सम्मान तय करते हैं, तब हम मान लीजिएगा कि हम सभ्यता को देखते हुए प्रभावित हो रहे हैं। संस्कृति को देखकर प्रभावित होने वाले लोग बेहतर माने जाते हैं, पर वर्तमान का मानव, वर्तमान का भारतीय सभ्यताओं को देखकर ज्यादा प्रभावित होता है। कोई व्यक्ति जब बीएमडब्ल्यू लेकर आता है तो लोगों का उसकी तरफ देखने का दृष्टिकोण बहुत अलग होता है। कोई व्यक्ति बुद्धिमत्ता में उच्च स्तर का हो, वो सच झूठ, मनुष्य के व्यवहार, अधिकार, कर्तव्यों से परिचित हो, वो समाज के प्रति और राष्ट्र के प्रति, अपने परिवार के प्रति कर्तव्यों का निर्वहन कर रहा हो, लेकिन यदि वो साइकिल से चल रहा हो तो उसका सांस्कृतिकता हाई लेवल की है, लेकिन उसकी सभ्यता निम्न स्तर की दिखाई देती है लोगों को, और इसलिए लोग उसका सम्मान नहीं करते। वर्तमान में तो सभ्य उन्हें मान लिया जाता है जो अंग्रेजी भाषा का उपयोग करते हैं, जो बड़ी गाड़ियों से चलना पसंद करते हैं, जो पार्टी करते हैं और बेहतर तरीके के कपड़ों को धारण करते हैं, जो अलग-अलग ब्रांड के और अलग-अलग प्रकार के क्वालिटी में मार्केट में मिलते हैं। लोग उन्हें मानते हैं कि वह उच्च कोटि का है। वह उच्च कोटि का नहीं है, वह केवल संपन्न है ये माना जा सकता है, लेकिन वह उच्च कोटि का बौद्धिक व्यक्ति है ये नहीं हो सकता। अगर ऐसा नहीं होता तो इतना करोड़ों कमाने के बाद किसी गुटके को बेचने की आवश्यकता नहीं पड़ती।
जब कोई गुटखा बेच रहा हो करोड़ों कमाकर भी, तो यह माना जाएगा कि उसका सांस्कृतिक विकास नहीं हुआ है। उसकी सभ्यता भले ही उच्च स्तर की हो गई हो, लेकिन बौद्धिकता में आज भी वह अपने आप के आस बराबरी के लोगों से या उससे निम्न सभ्यता वाले लोगों से भी कमजोर है। सभ्यताएं उसके व्यवहार को दर्शा सकती हैं या उसके अमीरी और गरीबी को दर्शा सकती हैं, लेकिन संस्कृति उसके विचार और उसके द्वारा प्रसारित होने वाली बातों को भी दर्शाती है। विरासत, जब कोई संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जाती है, जैसे अगर हम बात करें तो बाबा आमटे, मैं चाहूंगा कि आप लोग जरा तेजी से कमेंट्स करिएगा। बाबा आमटे, इन्होंने अपने आसपास के गरीब लोगों के जीवन को बेहतर करने का पूरा प्रयास किया। बाबा आमटे के जाने के बाद अब उनका बेटा, उनके दोनों बेटे इस कार्य को कर रहे हैं। मैं जानना चाहूंगा कि कितने ऐसे लोग हैं जिनको बाबा आमटे के पुत्र का नाम पता है, जरा कमेंट्स करिएगा। बहुत बढ़िया। कुछ लोग कह रहे हैं कि हमें नाम नहीं पता। प्रकाश आमटे, जी हां। तो अब वे उन्हीं की धरोहर को, उनके दिए गए विचारों को कि हम इस पृथ्वी पर एक मनुष्य का कल्याण करने के लिए ही अवतरित हुए हैं, हमें अपने आसपास के लोगों के जीवन को बेहतर करना है, इस विचार से वह अपना जीवन जी रहे हैं, तब हम कहेंगे कि एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को संस्कृति ट्रांसफर हो गई है। जो संस्कृति हम अपने पूर्वजों से प्राप्त करते हैं उसी को कहा जाता है सांस्कृतिक विरासत, हेरिटेज, जो कि हम कहते हैं कि कल्चरल हेरिटेज है। सभ्यता में भौतिक पक्ष की प्रधानता होती है, संस्कृति में वैचारिक पक्ष की प्रधानता होती है। सभ्यता में साधन एक तरीके से महत्वपूर्ण होते हैं कि आप कैसा जीवन व्यतीत कर रहे हैं। संस्कृति में साध्य महत्वपूर्ण है कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है और आप अपने जीवन को किस तरीके से देखते हैं, यह सबसे ज्यादा जरूरी होता है। अगर हम बातचीत करें कि संस्कृति और सभ्यता में सबसे ज्यादा जरूरी है, सबसे ज्यादा जरूरी है साध्य। सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि लक्ष्य क्या है। तीव्र गति से प्रसार, जब सभ्यता तीव्र गति से प्रसारित हो सकती है, लेकिन संस्कृति धीमे धीमे, क्योंकि बौद्धिकता है वो, बौद्धिकता इतना धीमे धीमे तीव्रता से प्रसारित नहीं हो पाती है, उसको समय लगता है। भौतिक प्रगति की सूचक है और मानसिक प्रगति की सूचक है। मैं आपको अपने मोहल्ले में ही कुछ लोगों का याद दिलवा दूं चीजें। आप अपने मोहल्ले के लोगों को याद करिए। कुछ लोग ऐसे होंगे जो गरीब भी क्यों ना हो, लेकिन उनके विचार, उनकी विचारधारा और उनका व्यवहार बहुत ही ईमानदार पूर्ण, समाज के प्रति सहानुभूतिपूर्ण वाला होगा। तो समझ जाना कि वे लोग संस्कृति में अच्छे बेहतर लोग हैं। और कुछ लोग ऐसे होंगे जो केवल दिखावा और चीजों को ज्यादा से ज्यादा हाई लेवल में करने की कोशिश करते हैं, वे भौतिक प्रगति के सूचक होते हैं। किसी भी मनुष्य का भौतिक विकास भले ही कम हो, लेकिन सांस्कृतिक विकास बेहतर होना चाहिए। हाँ, ये कह सकते हैं कि सांस्कृतिक विकास तभी संभव है जब भौतिक प्रगति होती है। भौतिक प्रगति के बाद मानसिक विकास के रास्ते खुलते हैं। अगर किसी का मानसिक विकास हुआ है तो ये मान के चलिएगा कि भौतिक विकास होकर रहेगा। थोड़ा धीमे हो सकता है लेकिन होगा जरूर। लेकिन किसी का भौतिक विकास हुआ हो तो मानसिक होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसका कोई भी हम कह सकते हैं कि इस तरीके की बातचीत नहीं की जा सकती कि अगर ये हुआ तो वो होगा ही। मैं रिपीट कर दे रहा हूं जो लोग अभी अभी जुड़े हैं, कला का मतलब है किसी कार्य को विशिष्टता, योग्यता और सुनियोजित ढंग से करना। फिर ऐसा कोई माध्यम, ऐसा कोई व्यवहार जो किसी मनुष्य के जीवन जीने को बेहतर कर सकता है, संस्कृति कहलाता है। संस्कृति में उस जमाने के चित्रकार, मूर्तिकार, वास्तुकार, संगीतज्ञ, दार्शनिक, वैज्ञानिक विकास को चेक किया जाता है। सभ्यता एक तरीके से भौतिकता को दर्शाती है, जहां पर कोई व्यक्ति अपने जीवन में किन साधनों का उपयोग करता है, वह पैसा अर्जित करने के लिए कैसी चीजों का उपयोग करता है, ये सभ्यता का पहलू है। पर जहां उसकी मानसिकता की बातचीत आती है, वो उसके संस्कृति के पहलू को दर्शाती है। अब शुरुआत करने जा रहे हैं वास्तुकला। वास्तु हिंदी शब्द है और उसका अगर देखा जाए शब्द वस मतलब संस्कृत, रहना, बसना, निवास करना होता है। तो वास्तुकला का मतलब होता है घर, आवास या निवास। या फिर हम वास्तुकला का मतलब लेंगे कि ऐसा अध्ययन ऐसा अध्ययन जहां पर हम बातचीत कर सकते हैं वास्तुकला के बारे में कि मनुष्य कैसे मकानों में रहता था, किस तरीके की सड़कें थी, शहर का नियोजन कैसे था, गांव का नियोजन कैसे था, पानी की व्यवस्था कैसे थी, साथ ही साथ घर में कितने मंजिल थे, कौन से पत्थरों का उपयोग मकानों के निर्माण में किया गया, भवनों के निर्माण में किया गया, ये सब वास्तुकला के ही पहलू हैं। तो आर्किटेक्चर इंग्लिश शब्द होता है, निर्माता या बिल्डर से लिया जाता है। और यदि हम बातचीत करें मूर्ति कला, मूर्ति कला मतलब मूर्छ, निश्चित आकार और सीमा की कोई ठोस वस्तु। निश्चित आकार या सीमा की कोई ठोस वस्तु को हम मूर्ति कला कहते हैं। जब से आदिकालीन मनुष्य ने अपने लिए आश्रय का निर्माण प्रारंभ किया, तभी से वास्तुकला विज्ञान प्रादुर्भाव हुआ। हम पहले जंगलों में आखेट जीवन व्यतीत करते थे। आखेट मतलब शिकार करना और पेड़ पौधों पर जीवन यापन करना। पर जब से हमने अपना स्थायी निवास बनाया, जब हमने अपने लिए किसी जगह का निर्माण किया जहां पर हम रह सकते थे, तब से वास्तुशास्त्र का निर्माण हो गया। मतलब वास्तुशास्त्र का उदय मनुष्य के एक तरीके से स्थायी जगह रहने के कारण प्रारंभ हुआ। और फिर वास्तुशास्त्र के बाद जब मनुष्य को समय मिला, यहाँ पर कुछ खाली टाइम मिल गया जीवन को व्यतीत करने के लिए, तो उसने विशिष्ट प्रकार की संरचनाओं का निर्माण किया, उससे मूर्तिकला विकसित हुई, कुछ चित्र बनाने शुरू किए, चित्रकला विकसित हुई, किसी प्रकार की ध्वनि निर्माण शुरू की तो उससे संगीत का प्रारंभ हुआ। फिर हमने बातों को समझाने के लिए विचार व्यक्त शुरू कर दिए, वो दर्शन शुरू हो गया। और जहां पर हमने कुछ चीजों को प्रमाणित करके दिखाना शुरू कर दिया तो वह विज्ञानवाद शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले वास्तुशास्त्र का ही उदय हुआ होगा जब मनुष्य ने किसी स्थायी जगह पर रहना प्रारंभ किया होगा। दूसरी ओर मूर्तिकला शब्द प्रोटो इंडियन यूरोपियन मूल के केल से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मोड़ना। मूर्तियां कला की लघु संरचना रचनाएं हैं। मूर्तियां या तो हस्त निर्मित होती है या मशीनों से। मूर्तियां अभियांत्रिकी और मापन की तुलना में सौंदर्य शास्त्र से अधिक संबंध रखती है। मतलब मूर्तियों में हम आकार, लंबाई, चौड़ाई उतना ध्यान नहीं देते, बल्कि मूर्तियों में हम उसकी सुंदरता पर ध्यान देते हैं। लेकिन जब हम मकान बनाते हैं, जब हम भवन बनाते हैं, तो हम उसके आकार पर ज्यादा ध्यान देते हैं, उसके अलग-अलग डायमेंशन और उसकी विमाओं पर बात करते हैं। वह मनुष्य के सुख सुविधाओं पर ज्यादा ध्यान देता है, न कि उसकी सुंदरता पर ज्यादा ध्यान दिया जाएगा।
वास्तुकला और मूर्तिकला के बीच में वास्तुकला भवनों के डिजाइन और निर्माण को संदर्भित है, जबकि मूर्तिकला यह थ्री डी और टू डी रचनाओं के लिए, थ्री डी रचनाओं के लिए टू डी मतलब चित्र बन जाएंगे। तो कला की अपेक्षाकृत लघु थ्री डी रचनाएं जहां त्रिविमीय छोटी संरचनाएं बनेगी वह मूर्ति कला को दर्शाएगी। इसमें पत्थर, लकड़ी, कांच, धातु, रेत ऐसे पदार्थ उपयोग होते हैं। इसमें सामान्यतः एक ही प्रकार का पदार्थ यूज होगा, या तो पूरी मिट्टी से बनी होगी, पूरी तरह से पत्थर से बनी होगी, आधुनिक रूप में सीमेंट से बनी होगी, पीओपी से बनी होगी, पूरी तरह से लकड़ी से बनी होगी। इसमें मिश्रित चीजें बहुत कम यूज होती हैं। इसके निर्माण में, भवन के निर्माण में लगभग सभी चीजों का उपयोग होता है। यहाँ अभियांत्रिकी, गणित का अध्ययन समावेशित और सटीक मापन जरूरी होता है। यहाँ रचनात्मकता और कल्पना का समावेश होता है कि कोई व्यक्ति क्या क्रिएटिवनेस निर्मित कर रहा है, कौन सा व्यक्ति नई चीजें निर्मित कर रहा है, कोई व्यक्ति ने उस मूर्ति में कितनी सुंदरता डाल दी है। उदाहरण जैसे कि ताजमहल, लाल किला, नटराज, नर्तकी की कांस्य मूर्ति। तो मूर्ति कला एक अलग कला है जो वास्तविक रूप में वास्तुकला के बाद विकसित हुई होगी, लेकिन वास्तुकला एक बहुत वृहद कला है जिसमें व्यक्ति ने किसी स्थान पर जब रहना प्रारंभ किया होगा तब उसका उदय हुआ होगा। जैसे वास्तुकला के रूप में हम देख सकते हैं दो उदाहरण हैं, और चित्रकला के, मूर्ति कला के रूप में हम देख सकते हैं कि यह भी नटराज की मूर्ति या सिंधु घाटी सभ्यता से मिली एक नर्तकी की मूर्ति। इन चीजों पर ध्यान दिया जाता है तो वास्तुकला एक अलग कला है, मूर्ति कला एक अलग कला है। वास्तुकला में हम भवनों के बारे में चर्चा करेंगे और मूर्ति कला में हम थ्री डी रचनाएं जो छोटे रूप में उन पर चर्चाएं करेंगे। अब हम बातचीत करने जा रहे हैं भारतीय स्थापत्य कला, और स्थापत्य का सीधा संबंध कहीं ना कहीं वास्तुकला से जुड़ा रहेगा, वास्तुकला का यहां संबंध रहेगा। सबसे पहले सिंधु घाटी की स्थापत्य कला, architecture of Indus valley civilization. जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम सिंधु घाटी सभ्यता को एक शहरी सभ्यता कहते हैं। शहरी सभ्यता इसलिए कहते हैं क्योंकि सुनियोजित ढंग से न केवल भवन बने थे बल्कि सड़कों का निर्माण भी काफी योजनागत तरीके से किया गया था। भवनों के निर्माण में पूरी सावधानी बरती गई थी। और जैसे कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में खुदाई के बाद जिस तरीके का नियोजन मिलता है वो एक तरीके से शहरी सभ्यता का प्रमाण माना जाता है।
तो जरा जानना है कि सिंधु घाटी सभ्यता की स्थापत्य कला कैसी थी। अन्य नगरीय सभ्यता की तुलना में बहुत ही विशिष्ट और मौलिक है। ग्रिड पद्धति पर आधारित नगर नियोजन, जब कहीं पर इस तरीके की समांतर सड़कें आपको बड़ी संख्या में मिल जाती हैं और इस तरीके का एक जाल बन जाता है तो इसी को ग्रिड कहा जाता है। ग्रिड काफी विकसित नगर नियोजन था, आज के आधुनिक नगर नियोजन से भी बेहतर था। सार्वजनिक के साथ निजी भवनों का भी अस्तित्व था। उस जमाने में न केवल निजी भवन थे बल्कि सार्वजनिक भवनों का भी निर्माण किया गया था। सुरक्षा के रूप में चारों तरफ एक सुरक्षात्मक दीवार बनाई जाती थी। सार्वजनिक स्नानागार भी मिले हैं। सुनियोजित मार्ग व्यवस्था मिलती है। नालियों के माध्यम से गंदे जल की निकासी की व्यवस्था थी और पानी के लिए कुओं का अस्तित्व था। ऑब्जेक्टिव सवाल में यह सवाल पूछा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के कौन से लक्षण उसके शहरी सभ्यता को दर्शाते हैं, तो ये लगभग सारे लक्षण उसके शहरी सभ्यता को दर्शाने के लिए पर्याप्त है। नगरों का दो स्पष्ट भागों में विभाजन था। जो पश्चिम में था दुर्ग टीला, जिसे हम कह सकते हैं कि जहां पर शासक वर्ग रहता होगा। अब वो शासक राजा होगा या नहीं ये अभी तक इसलिए पता नहीं है क्योंकि हम उसकी भाषा नहीं पढ़ पाए हैं, हम केवल अनुमान लगा सकते हैं। तो जनरली इसमें दो तरीके के टीले होते थे, पश्चिमी दिशा में दुर्ग टीला और दूसरे में मुख्य नगर जो कि आकार में बड़ा होता था। इसके चारों तरफ एक सुरक्षात्मक दीवार भी मिल जाती थी। तो जनरली वेस्ट साइड में पश्चिम की ओर राजा रहते थे या शासक रहते थे, शासक कहेंगे, और पूर्व की ओर आम नागरिक। कुछ कुछ जगह पर अपवाद स्वरूप एक मध्यम टीला भी मिला है। कुछ कुछ जगह पर सुरक्षात्मक वाल पूरे के पूरे नगर के आसपास मिली है। कुछ जगह पर सुरक्षात्मक वाल ही नहीं मिली है। पश्चिमी दिशा में जो शासक का दुर्ग टीला होता था, दुर्ग मतलब शासक का भवन थोड़ा बड़ा था, छोटा आकार मतलब अपेक्षाकृत जो जगह होगी, ओवरऑल जगह पूरा नगर है भाई उधर, और इधर एक दो तीन दस मकान होंगे, तो साइज तो छोटा रहेगा, पर वहां नंबर में संख्या में कम है, लेकिन एक पर्टिकुलर व्यक्ति के लिए उनका साइज बड़ा है। अधिक ऊंचाई पर, थोड़ा हाइट पर रहता था। केवल पुरोहित वर्ग माना जाता है कि उस समय शासक वर्ग के रूप में पुरोहित वर्ग रहा होगा। उसकी चार दीवारी होती थी। चार दीवारी का बाहरी भाग पक्की ईंटों से और आंतरिक भाग कच्ची ईंटों से बनाया जाता था।
जो मुख्य नगर है वो आकार में बड़ा होता था, कम ऊंचाई पर रहता था, व्यापारिक प्रशासनिक वर्ग या आम नागरिक रहते थे। इसमें चार दीवारी जनरली नहीं होती थी, चार दीवारी कोई बाउंड्री वॉल नहीं होती थी। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, ये पश्चिमी टीला है, दुर्ग टीला या गढ़ी टीला। आज भी राजपूतों में गढ़ी शब्द यूज किया जाता है और ये उसकी पूरी सुरक्षात्मक वॉल होती थी और नगर की कोई सुरक्षात्मक वॉल नहीं। ये बिल्कुल वैसे ही मान के चलिए जैसे आपके गांव में आज भी चौधरी का जब मकान बनता है तो मकान थोड़ा बड़ा बनता है, चारों तरफ दीवार होती है और फिर बाकी लोगों के छोटे-छोटे मकान होते हैं। ये भी कुछ वैसा ही मान के चलिए। वहां की नगरीय बस्तियां किसकी? सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय बस्तियां, केंद्रीय राजधानी मतलब पूरे क्षेत्र का कंट्रोल, फिर प्रांत की राजधानी जैसे वर्तमान में राज्यों की, फिर व्यावसायिक नगर और दुर्ग रक्षित बस्तियां मतलब फिर अलग छोटे-छोटे शहर। कुछ अपवाद ये पूछे जाते हैं ऑब्जेक्टिव सवालों में। सिंधु घाटी सभ्यता में जनरल बात तो वैसी ही है, लेकिन क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में कई सारे शहर खोजे गए, हड़प्पा, लोथल, मोहनजोदड़ो, रानी, रानीगढ़ है, जो अभी हाल फिलहाल में चर्चा में था, कई प्रकार के नए शहरों के बारे में, नई जगहों के बारे में पता चलता है, फिर वो धोलावीरा भी हो सकता है। तो यदि हम बात, बात करें इसमें तो लोथल और सुरकोटड़ा में दुर्ग और नगर के लिए एक ही रक्षा दीवार थी। जनरली अभी हमने देखा था कि दोहरी दीवार होती है, ये बाहर की पक्की ईंटों से राखी गढ़ी, ये बाहर की पक्की ईंटों से और अंदर की कच्ची ईंटों से। लेकिन आप देखेंगे कि सूरत, सुरकोटड़ा और लोथल जो दो जगह ढूंढी गई सभ्यता में, वहां पर हमें ओवरऑल केवल एक ही सुरक्षात्मक चीज मिलती है, बाकी नगर नियोजन ऐसा ही था। दूसरा था चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो में एक ऐसा हमें संरचना मिली है कि कोई सुरक्षा की दीवार ही नहीं है, कोई चार दीवारी का प्रमाण ही नहीं मिला है। और एक नॉर्मल बात है, इसको इतना ज्यादा सीरियस लेने की जरूरत इसलिए नहीं है, इसलिए सीरियस लेने की जरूरत नहीं क्योंकि आज आप सोचिए कि आज के भारत में जयपुर को देख लीजिए, लखनऊ को देख लीजिए, क्या वह नगर एक जैसे होंगे?
आप जयपुर को देख लीजिए, दिल्ली को देख लीजिए, क्या नगर एक जैसे होंगे? ऑब्वियसली कोई भी क्षेत्र में किसी पर्टिकुलर टाइम पर नगरों का एक जैसा मिलना नामुमकिन है। हर एक नगर की अपनी कुछ विशिष्टताएं रहेगी, तो इतिहासकार थोड़ा सा उन विशिष्टताओं को अपवाद में दिखाते कि भाई ये जनरली ऐसा नहीं था लेकिन ऐसा होने लगा। तो चन्हूदड़ों में कोई भी दीवार नहीं मिलती, लोथल और सुरकोटड़ा में एक ही सुरक्षा वाल मिलती है। पूर्वी टीले और पश्चिमी टीले के मध्य में मध्यमा टीला भी मिलता है, मध्यमा टीला भी मिलता है। भारत का चालीसवां विश्व धरोहर स्तर। अगर हम धौलावीरा की बात करें तो धौलावीरा की खासियत है कि उसमें मध्यमा भी मिलने लग गया था और कोई सुरक्षा चीज नहीं मिलेगी, एक मध्यमा टीला भी मिलने लगा था। धौलावीरा की अगर हम बातचीत करें तो यह दुर्ग वाला क्षेत्र है, यह मध्य शहर है और यह निचला शहर था। अन्यथा सब जगह पर दो ही चीजें मिलती है। धौलावीरा में पूरे शहर के चारों तरफ आप जरा ध्यान से देखना कैसा नगर नियोजन था इनका, जरा गौर से देखिएगा। पूरे शहर में चारों तरफ पानी को संग्रहित करके रखा गया था ताकि कभी भी पानी की कोई कमी ना रहे। ये पानी का बहुत ही बेहतरीन सिस्टम जो कि शायद आज भी किसी शहर में आपको ना दिखाई दे, लेकिन ये जलाशय थे पूरी तरह से चारों तरफ ताकि पानी की कभी कोई कमी ना रहे। तो तीन यहां पर टीला मिलते हैं धौलावीरा में, एक तो मुख्य नगर जो मध्य नगर शहर, निचला शहर और दुर्ग जहां पर शासक वर्ग रहता होगा। प्राचीर दुर्ग क्षेत्र की प्रमुख विशेषता है। प्राचीर दुर्ग क्षेत्र का मतलब हुआ ये जो पुरोहित वर्ग का या फिर शासक वर्ग का क्षेत्र था वहां पर क्या मिलता है? सुरक्षा प्राचीर, जनरली चार दीवारी मिलती है, जिसका निर्माण इंग्लिश बॉन्ड शैली में हुआ। इंग्लिश बॉन्ड शैली एक तरीके की सुरक्षात्मक शैली को दर्शाती है, जैसे अंग्रेज जब यहां पर कोठी बनाने आए उन्होंने इसका यूज किया था। इन सुरक्षा प्राचीरों का भारतीय नगर योजना के इतिहास में विशेष महत्व है, क्योंकि नगर प्राचीर का प्राचीनतम रूप है ये। सड़कें कैसी हैं? तो सड़कें बिल्कुल पैरेलल हैं, ग्रिड के आकार की हैं। जैसे वर्तमान में चंडीगढ़, हमारे देश में ऐसे सड़कों का जाल चंडीगढ़ में मिलेगा, ऐसे सड़कों का जाल भुवनेश्वर में मिलेगा, ऐसे सड़कों का जाल गांधीनगर में मिलेगा। हमारे देश में यह शहर नियोजित शहर के उदाहरण माने जाते हैं। तो सड़कों का निर्माण अत्यंत वैज्ञानिक ढंग से हुआ है। सड़कों की ग्रिड प्रणाली है, सड़कें सीधी रेखा में एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। प्रत्येक नगर अनेक खंडों में, मतलब नगर में भी कई प्रकार के ब्लॉक है, जैसे आज के जमाने में कॉलोनियां होती है, वैसे कई कॉलोनियां उस जमाने में भी थी।
एक मुख्य सड़क नगर के बीच से उत्तर से दक्षिण जाती है, ऐसी मुख्य सड़क गुजर रही होती है जो कि मेन सड़क है, और बाकी सड़कें पूर्व से पश्चिम उस मुख्य सड़क से जुड़ती जाती है। सभी लोगों को डायरेक्शन का डायग्राम याद है, ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट है। तो मुख्य सड़क ऊर्ध्वाधर होगी और बाकी सड़कें इस तरीके से इस मुख्य सड़क से जुड़ती जाएगी। दोनों मुख्य सड़क की चौड़ाई लगभग तीन मीटर होगी, लेकिन मोहनजोदड़ो में दस मीटर चौड़ी मुख्य सड़क भी मिली है। तो माना गया है कि शायद मोहनजोदड़ो की ये जो सड़क होगी यह राजमार्ग होगी। जैसे आज के जमाने में six lane, four lane, two lane सड़कें होती हैं, उस जमाने में भी शायद ऐसा कुछ सिस्टम रहा होगा। दोनों मुख्य सड़कें एक दूसरे को नगर के मध्य भाग में समकोण मतलब 90 डिग्री पर काटती है। जब कोई सड़क ऐसी काटे तो इसको समकोण पर काटना कहते हैं। हमारे यहाँ पर अब सड़कें इस तरीके से मिलती है, इस तरीके से बटती है, तो ये समकोण नहीं होता है। छोटी सड़कें मुख्य सड़कों पर खुलती है। दोनों मुख्य सड़कों और गलियों के दोनों किनारे पर मकान होंगे, तो यहाँ पर लोग रहते होंगे। मकानों का मुख्य द्वार सड़कों के विपरीत, पॉइंट टू बी नोटेड। आजकल लोग सड़क के बिल्कुल सामने ही दीवार अपना दरवाजा बना लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग इतने बुद्धिजीवी थे कि सड़क के पीछे की ओर उनका मुख्य द्वार होता था, सुरक्षा के कारण, क्योंकि ज्यादा सुरक्षा जीवन की तभी होगी। संभवतः ऐसा सड़क पर होने वाले ध्वनि प्रदूषण से बचने के लिए अपवाद स्वरूप लोथल में ऐसे मकान मिले जहां निकास सड़क की ओर ही है। सड़कों की मुख्यतः कच्ची किंतु केवल मोहनजोदड़ो में पक्की ईंटों से निर्मित थी। मोहनजोदड़ो में जगह जगह सड़कों के किनारे चबूतरे थे, जो चबूतरे शायद दुकानों को लगाने के लिए बनाए गए होंगे, जैसे आज भी सड़कों पर रेहड़ी पटरी लगाने वाले लोग होते हैं। तो मोहनजोदड़ो में बहुत से अपवाद है। पक्की ईंटों की सड़कें हैं, दस मीटर चौड़ी रोड मिल गई है, चबूतरे मिले हैं जहां शायद दुकानें लगती होगी, मतलब मोहनजोदड़ो बहुत बड़ा व्यापारिक केंद्र लगा होगा। ये इस तरीके का ये मुख्य सड़क, ये मुख्य सड़क, बाकी सारी सड़कें छोटे आकार की। ये सड़क के यहां हम वर्तमान में दरवाजे यहां बनाते हैं, उस जमाने में लोग दरवाजे या मुख्य द्वार यहां बनाते थे। ये एक तरीके से सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में वर्णन को दर्शाने की कोशिश की गई है। ये इस तरीके का पूरा सिस्टम उस जमाने में रहा होगा।
नालियां सड़क के दोनों ओर गंदे जल की निकासी के लिए पक्की सड़क ईंटों से बनी हुई। गलियों के किनारे पर भी ढकी हुई छोटी नालियों का निर्माण। नालियां प्राय तीन सेंटी तीस सेंटीमीटर तक गहरी, बीस तीस सेंटीमीटर चौड़ी, मतलब लगभग एक सवा फीट। प्रत्येक मकान की नाली गली की मुख्य नाली से जुड़ी है। प्रत्येक मुख्य नाली एक बड़ी नाली से जुड़ी है। नालियों में थोड़ी थोड़ी दूरी पर मेन होल है, जैसे आज होते हैं सफाई के लिए। छोटी बड़ी नालियां अंत में एक बड़े नाले में। नालियों की ऐसी व्यवस्था तत्कालीन विश्व की, उस जमाने के विश्व की किसी सभ्यता में नहीं थी। मतलब ये काफी स्वच्छता प्रेमी रहे होंगे और इसलिए उन्होंने सिस्टमेटिक काम किया था। भवन, सड़कों और नालियों की तरह मकान भी सुनियोजित थे। मकान कच्चे और पक्के दोनों प्रकार की ईंटों से निर्मित थे। अपनी जरूरत और क्षमता के अनुसार मकान दो मंजिल भी थे। दो मंजिला मकानों में सीढ़ियां भी मिली हैं। प्रत्येक घर में जल की पूर्ति के लिए कुआं होता था। मकान में रसोई, आंगन, स्नानागार और शौचालय, मतलब मकान में लगभग सारी सुविधाएं होती थी जो कि आज के जीवन में रहती हैं। आंगन कच्ची ईंटों से निर्मित है। केवल काली बंगा में आंगन पक्की ईंटों के बने होने के मिले हैं अपवाद। मोहनजोदड़ो में स्नानागार और शौचालय एक साथ, जैसे वर्तमान में लोग बाथरूम ऐसा बनाते हैं कि वहीं पर शौचालय भी और उसी में नहाने का काम भी हो जाता होगा। मोहनजोदड़ो में उस जमाने में लोग ऐसा बाथरूम बनाते थे। कई मकान चबूतरे पर निर्मित है, मतलब मकान को निर्मित करने से पहले पूरा बेस काफी बड़ा बनाया गया, ऊंचा बनाया गया और फिर उस पर मकान बनाया गया, शायद ऊंचाई को बेहतर करने के लिए, संभवतः यह बाढ़ और वर्षा की स्थिति से बचने के लिए। मकान मुख्य रूप से आयताकार आकृति के थे। आयताकार होने के कारण निर्माण में अधिक जटिल तकनीक की जरूरत नहीं पड़ी। मतलब वहां पर लोगों ने अपने अ, अमीरी को दिखाने की जगह आवश्यकता को ज्यादा महत्व दिया। मकान निर्माण में ईंटों का प्रयोग इंग्लिश बॉन्ड, इसको कहते हैं इंग्लिश बॉन्ड, जहां पर आप ईंटों को इस तरीके से, आप इंग्लिश बड़ी ईंट देख लीजिए, फिर यहां दो ईंटों का यहां पर लेयर होगा पड़ोस में, फिर उसके बाद ये छोटी छोटी ईंटें इस तरीके से हॉरिजॉन्टली बनाई गई होगी। इसको कहते हैं इंग्लिश बॉन्ड पद्धति। रिसाव रोधी बनाने के लिए ईंटों को जिप्सम से चिपकाया गया था। जिप्सम का उपयोग हम आज भी करते हैं। तो ये खुदाई के दौरान ऐसी चीजें मिली हैं। अगर आपको कभी जाने का मौका मिले तो भारत में खास करके राखी गढ़ी जरूर जाइए, वहां आपको दिख जाएगा कि किस तरीके के यह चीज निर्मित की गई होगी इन लोगों के द्वारा। और ये उस जमाने की बात है, साढ़े तीन हजार साल पहले, दो सौ साल पहले लोग किस तरीके से दुखी जीवन जी रहे थे, हमने मॉडर्न हिस्ट्री में देखा था। और ये साढ़े तीन हजार साल पुराने लोग हैं जिन्होंने सोचिए कितना उत्कृष्ट जीवन जिया था और ये कितने बेहतर सभ्यता को दर्शाने वाले शहरों का वर्णन हम कह सकते हैं। <clears throat> आप इनका अभी भी निर्माण देखिए, और ये साढ़े तीन हजार साल पहले बना था। सोचिए, साढ़े तीन हजार साल पहले बने हैं और फिर भी इतने सुरक्षित हैं। आज हमारा मकान साढ़े तीन साल बाद ही ऐसा लगता है कि मकान नहीं बनाया था, हमने प्लास्टिक की कोई चीज बनाई होगी। और सोचिए, साढ़े तीन हजार साल पुरानी संरचनाएं हैं, आज भी कितनी बेहतर तरीके से दिख रही हैं, कितने बेहतर तरीके से इनका निर्माण कार्य हुआ होगा। हड़प्पा, मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां मिली हैं हड़प्पा से। अभी अलग अलग जगह बता रहा हूं मैं, सिंधु घाटी सभ्यता में कई सारे स्थान हैं, उसमें हड़प्पा में क्या क्या मिला है? मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां मिली हैं, अन्नागार मिला है, बैलगाड़ी मिली है और अठारह गोलाकार चबूतरे मिले हैं, जहां शायद बाजार के समय दुकानें लगती होगी। मोहनजोदड़ो, बड़ा स्नानागार मिला है, अन्नागार मिला है, पुरोहितों का आवास, महाविद्यालय के प्रमाण मिले हैं। हर एक घर में कुआं, स्नानागार के साक्ष्य, सड़क को पक्का करने का एकमात्र साक्ष्य और 10 मीटर चौड़ी राजपथ का साक्ष्य मिला है। धौलावीरा में जल निकासी का सबसे बेहतरीन प्रबंध, शहर के चारों तरफ जलकुंड बनाए गए थे। चनुदड़ों में दोनों टीलों में किसी प्रकार की चार दीवारी नहीं है। धौलावीरा में तीन टीले मिल गए हैं, एक मध्यमा। लोथर और सुरकोटड़ा में दुर्ग और नगर के लिए केवल एक ही सुरक्षा दीवार मिली है। ये है सिंधु घाटी सभ्यता की स्थापत्य कला। मैं आपको फिर याद दिला दूं कि हम art and culture में सबसे पहले वास्तुकला और मूर्तिकला को पढ़ रहे हैं। इस वास्तुकला और मूर्तिकला में हम भवनों के बारे में, उनके निर्माण की योजना के बारे में, साथ ही साथ उस समय के मूर्तियों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। इसमें सबसे पहले हमने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ा, जिसके अलग-अलग जगहों से क्या-क्या चीजें मिली हैं उसका हमने विस्तार पूर्वक वर्णन किया है। अब हम आ रहे हैं मौर्य काल की स्थापत्य कला पर। पहले तो एक बार कमेंट्स कर दीजिएगा कि यहां तक की चीजें समझ में आई हैं। एक तरीके से हम इतिहास को नजर इस नजर से देख रहे हैं कि उस समय कैसे मकान थे, कैसे दुकान थे, कैसे भवन बने होंगे, मूर्तियां कैसी बनी होगी, उसका वर्णन करने की कोशिश है। स्थापत्य कला का मतलब ही रहेगा वास्तुकला से पूरा जुड़ा हुआ।
दुकान भी देख ली, चबूतरे बने हुए थे तो चबूतरे मतलब वहां दुकानें लगती होगी। कुछ लाल लाली कह रहे सर दुकान नहीं देखी। वास्तुकला का मतलब भवन से है और स्थापत्य कला का मतलब भवन, सड़क, पानी का निकासी सिस्टम और भी क्या-क्या चीजें बनाई गई थी, वो ओवरऑल की चर्चाएं हम कर लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता के पश्चात स्थापत्य कला के प्रमाण मौर्य काल में मिलते हैं। अशोक के काल में आ रहे हैं अब हम लोग, मौर्य काल में मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता और मौर्य काल के बीच लगभग 1500 वर्षों का गैप है। इमेजिन करिए 1500 वर्षों तक या 1500 वर्षों के इस टाइम पीरियड में हमें कुछ और ज्यादा जानकारी नहीं मिल पाती। अचानक सिंधु घाटी सभ्यता के बाद हमें कुछ ऐसा विशिष्ट नहीं देखने को मिलता है जिसकी हम तारीफ कर सके। तो 1500 वर्षों का गैप है हड़प्पा सभ्यता और मौर्य काल के मध्य का युग भारतीय कला का अंधकार युग माना जाता है। तो इसके बारे में अभी कोई भी साक्ष्य नहीं है। हालांकि महाकाव्य और बौद्ध ग्रंथों में हाथी दांत, मिट्टी और धातुओं का वर्णन मिलता है, लेकिन प्रमाण कम मिलते हैं। मौर्य काल से पूर्व वास्तुकला का उदाहरण नाम मात्र का है। भारतीय स्थापत्य कला के संदर्भ में अभी उत्खनन का कार्य जारी है, शायद भविष्य में मिल जाए। हड़प्पा सभ्यता और मौर्य काल के बीच के युग की प्रमाण प्राप्त होने की संभावना बाकी है। मौर्य काल में ही कलात्मक गतिविधियों का इतिहास निश्चित रूप से प्रारंभ हुआ। मतलब मौर्य काल में फिर हम मानते हैं कि शायद फिर से लोगों ने अपने रहने के लिए बेहतर भवन बनाए, सड़कों का जाल बिछा हुआ मिलेगा और विशिष्ट प्रकार के भवनों की कलाकृतियों के साथ मूर्ति कला का भी यहां पर हमें कई प्रकार के कैरेक्टर मिलेंगे। मौर्य काल भारतीय कला के स्वर्णिम काल के रूप में माना जाता है। स्वर्णिम काल, वैसे तो कई सारे स्वर्णिम काल है भारत के, पर मौर्य काल भी एक भारतीय कला के स्वर्णिम काल के रूप में उदित होता है, प्रारंभ होता है। मौर्य काल के शासक भारतीय कला के संरक्षक के रूप में प्रकट होते हैं। अपनी विशिष्ट भौगोलिक, राजनीतिक और आर्थिक स्थिति के कारण राज्य की समृद्धि और मौर्य शासकों की प्रेरणा से कला को प्रोत्साहन मिला। प्राय सभी इतिहासकार भारतीय कला का इतिहास मौर्य काल से ही मानते हैं। मतलब अधिकतर इतिहासकारों का कहना है कि अगर आपको भारत की कला संस्कृति पढ़नी है तो आप सिंधु घाटी को मत पढ़िए, सीधा मौर्य काल से शुरू करिए, क्योंकि उसके प्रमाणिक जानकारियां हैं, उसके निर्माण का प्रमाणिक साक्ष्य है, उस पर छपी गई बातों को पढ़ लिया गया है, तो बेहतर जानकारी हमें मौर्यकालीन कला से मिलती है। वैदिक और उत्तर वैदिक काल मूलतः धर्म प्रधान थे, कोई शक्तिशाली राज्य अथवा शासक नहीं था। इस कारण स्थापत्य कला केवल जनसाधारण तक ही सीमित रही, पर वह किसी प्रकार का एक नाम निर्मित नहीं कर पाई। लगभग 322 ईसा पूर्व से लेकर 182 ईसा पूर्व, विशेषकर अशोक के काल में स्थापत्य कला अधिक उन्नत हुई। ये ईसा पूर्व का मतलब समझ लीजिएगा कि 2200 साल के बाद इतना जोड़ दीजिए तो लगभग 2500 से 2300 साल पहले 150 वर्षों की चर्चाएं हैं। अशोक के द्वारा एक नया धर्म धम्म की स्थापना की गई थी और धम्म की शिक्षाओं का प्रसार करने के लिए अशोक ने बड़ी संख्या में स्तंभ बनाए थे। शिलाखंड पत्थरों पर लिखा था, पत्थरों पर, बड़े बड़े पत्थरों पर जो समय के कलाकार चीजों को लिखते थे। लोक कल्याण के शासकीय दायित्व को स्पष्ट करने के लिए स्तंभ और शिलाखंडों का निर्माण। अशोक जैसे मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी और बौद्ध धर्म अपने चरम पर पहुंचा था। जनता की धार्मिक भावनाओं का ध्यान रखते हुए बौद्ध स्मारक और स्तूपों का भी निर्माण किया गया था। मौर्यकालीन स्थापत्य कला को हम दो भागों में समझेंगे। एक तो राजकीय स्थापत्य कला है जो कि राजा के अंडर में, शासक के अंडर में संरक्षित रहेगी। अत्यंत समृद्ध, विशिष्ट और उच्च कोटि की, ऑब्वियसली पैसे वाला व्यक्ति है, अच्छे कलाकार अपने पास बुला लेगा। स्तंभ, गुफा, स्तूप का निर्माण करेंगे, चमकदार पॉलिश पत्थर और लोहे जैसी धातु का उपयोग करेंगे। इस स्थापत्य कला में लोहे जैसी धातु, तो भारतीय स्थापत्य कला में या भारतीय कलाओं में लोहे जैसी धातु का पहली बार उपयोग इसी युग की देन है, इसी युग की देन है। यहां लोक स्थापत्य कला, इस जमाने में प्राइवेट लगा, प्राइवेट लोगों ने भी अपनी कुछ कलाएं बनाई, लेकिन वह आप समझ सकते हैं उतनी उच्च स्तर की नहीं होगी। स्वतंत्र कलाकारों के द्वारा यक्ष यक्षिणी की प्रतिमाएं बनाई गई। यक्ष यक्षिणी मतलब उस जमाने के एक तरीके से देवी देवताओं जैसा समझ लीजिए। मिट्टी की मूर्तियां, मृदा और लकड़ी का प्रयोग, पत्थरों का अलंकृत प्रयोग। तो लोगों ने भी चीजों को निर्मित किया, शासकों ने भी चीजों का निर्माण कर दिया। स्थापत्य कला के संदर्भ में लोहे के प्रयोग के प्रमाण मौर्यकालीन स्थापत्य कला के रूप में मिलते हैं। Point to be noted milord.
हालांकि लोहे का प्रयोग उत्तर वैदिक काल में शुरू हो गया था, लेकिन उपयोग शुरू होना और उसका प्रॉपर उपयोग होने में अंतर होता है। उत्तर वैदिक काल की स्थापत्य कला का कोई प्रमाण ही नहीं है। मौर्यकालीन स्थापत्य कला की अब विशेषताओं पर चर्चा करते हैं, जैसे सिंधु घाटी स्थापत्य कला की विशेषताएं थी। मौर्यकालीन स्थापत्य कला में चमकदार पत्थर और लोहे का प्रयोग। ऑब्जेक्टिव सवालों में सीधा ऐसा ही सवाल बनेगा। मौर्यकालीन स्थापत्य कला की विशेषताएं। कथन एक, चमकदार पत्थर लोहे का उपयोग। दूसरा, पत्थर पर पॉलिश का उपयोग। तीसरा, निर्माण में लकड़ी का प्रयोग। चौथा, और फिर ऑप्शन देगा one two three, one two three four, तो शब्दों पर ध्यान देते चलेंगे। चमकदार पत्थर लोहे का प्रयोग, पत्थर पर पॉलिश का प्रयोग, भवन निर्माण में लकड़ी का प्रयोग, स्तंभ आदि के माध्यम से धार्मिक शिक्षा, विशेषकर बौद्ध धर्म की शिक्षा को इसी के माध्यम से प्रसारित किया। अशोक अनेक एकाश्म पत्थरों के खंबे, मतलब अनेक एक एक पत्थर से निर्मित पूरा खंबा दिखाई देंगे, कई जगह देखेंगे, और खंबे में उनके द्वारा निर्मित धम्म की शिक्षा का वर्णन, स्थापत्य कला में देशी और विदेशी तत्वों का मिश्रण, बाहरी कलाओं के लक्षण भी। गांधार कला का विकास यहां दिखाई देगा। गांधार कला जो बैक्टीरियाई तत्वों को लेकर आएगी, बैक्टीरियाई तत्व जिन्होंने प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ा हो उन्हें याद आता हो, नहीं याद आता हो तो समझना कि गांधार कला के पड़ोस में एक बैक्टीरियाई क्षेत्र, उसका प्रभाव दिखेगा। तो लोहे का प्रयोग, चमकदार पत्थर, पत्थर पर पॉलिश, लकड़ी का उपयोग, स्तंभ धर्म की शिक्षा के लिए, मतलब जैसे आजकल यूट्यूब यूज करते हैं, तो आज से दस हजार साल पहले मान लीजिए कि कोई इतिहासकार कहेगा तो वो कहेगा कि 2022 के दौर में शिक्षा में अचानक बदलाव और शिक्षा के प्रसार के लिए यूट्यूब का अत्यधिक उपयोग किया गया। तो आज हम लगभग ढाई हजार साल पहले का इतिहास पढ़ रहे हैं, तो हम कह रहे हैं कि धम्म की शिक्षा के लिए स्तंभ बनाए गए होंगे। उस जमाने में इन पत्थरों के स्तंभों पर धार्मिक शिक्षाएं दी गई होगी। स्तंभ, एकाश्म प्रस्तर स्तंभ, आइए जरा देखते हैं। स्तंभ मतलब खंबा। मौर्य काल की सर्वोत्कृष्ट कृतियां अशोक के एकाश्म प्रस्तर स्तंभ है।
एकाश्म प्रस्तर स्तंभ के निर्माण में लाल बलुआ पत्थर का उपयोग किया गया है। प्रत्येक स्तंभ को दो भागों में बांटा जाएगा। एक लाट रहेगी जो पूरी लंबाई को दर्शाएगा और दूसरा स्तंभ का शीर्ष होगा जिस पर लॉयन हो सकता है, बाघ हो सकता है, टाइगर हो सकता है, या फिर हम कह सकते हैं हाथी बनाए जा सकते हैं। लाट की लंबाई लगभग 40 से 50 फुट की होगी और स्तंभ शीर्ष लाट की चोटी पर स्थित होगा। शीर्ष पर पशुओं की आकृति के साथ धर्म चक्र बनाया जाएगा। मतलब आप ये मान के चलिए कि यह लाट कहलाएगा और यह स्तंभ शीर्ष कहलाएगा, जिस पर कई प्रकार के पशु बनाए जाएंगे। जैसे कि यह चित्र आपको बता सकता है, इस चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। एकाश्म प्रस्तर स्तंभ है ये, ये उस जमाने में निर्मित किए गए सबसे अद्भुत रचनाएं हैं। तो अगर आप सिंधु घाटी सभ्यताओं को, ये सड़कों को याद रखते हैं सिंधु घाटी की पहचान के लिए, तो मौर्य काल में यदि आपको एक बिंदु याद रखना हो तो ये स्तंभ याद रखिएगा। इस समय की सबसे बड़ी पहचान थी इन स्तंभों का निर्माण। ये स्तंभ धर्म की शिक्षा के लिए, विशेषकर बौद्ध धर्म की शिक्षा को प्रसारित करने के लिए बनाए जाते थे। ये स्तंभ का शीर्ष है और ये पूरा लाट कहलाएगा, लाट कहलाएगा। आप क्योंकि डिजिटल बोर्ड है तो इसका फायदा यही है कि ज्यादा ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती, चीजें आपको मिलेगी। और आप देख सकते हैं कि यह धर्म की शिक्षाएं या धम्म की शिक्षाएं यहां पर दी गई हैं। धम्म की शिक्षाएं, जरा भाषा के लिए कमेंट्स करना कि ये कौन सी भाषा में धम्म की शिक्षा दी गई है, क्योंकि आपको प्राचीन भारत का इतिहास भी हमने पढ़ाया है। कौन कौन से स्तंभ मिले हैं, तो लगभग बिहार में चार स्तंभ मिले हैं और यूपी में तीन। बिहार के चार स्तंभ, बसाड़ का, रामपुरवा का, तो बसाड़ का सिंह या सिंह शीर्ष स्तंभ मतलब लॉयन वाला, रामपुरवा का वृषभ शीर्ष स्तंभ, रामपुरवा का, और लोरिया नंदनगढ़ का। तो लोरिया, रामपुर और बसाड़ तीनों में सिंह शीर्ष स्तंभ है, केवल रामपुरवा में वृषभ शीर्ष स्तंभ है। उत्तर प्रदेश में संकीसा का गज हाथी शीर्ष स्तंभ है, सारनाथ का चतुर सिंह स्तंभ है और रांची का चतुर सिंह स्तंभ है मध्य प्रदेश में, सांची का, सॉरी मैं क्षमा चाहूंगा, सांची का।
तो जो यूपी में है उसमें दो चतुर सिंह हैं, चतुर मतलब चार सिंह सिंह वाले, और जो उत्तर प्रदेश का है वो गज शीर्ष स्तंभ है, एक संकीसा का। तो सातों एक बार देख लीजिए, बसाड़, रामपुरवा और लोरिया। रामपुरवा में दो स्तंभ है, एक पर वृषभ है, एक पर सिंह है, और ये बिहार के हैं। प्राकृत भाषा में यहां पर चीजों को दर्शाने की कोशिश की गई है। ये सभी दिखा रहा हूं मैं। बसाड़ का शीर्ष स्तंभ बिहार, बिहार के बसाड़ में। रामपुरवा का वृषभ शीर्ष स्तंभ, अब ये खंडित हो गया होगा, अब इमेजिन करिए कि ये टूट गया होगा तो ये हिस्सा अलग हो गया और वो हिस्सा अलग। अब काफी ढाई हजार साल पुरानी संरचना है ये, बड़ी बात है कि अभी भी इस रूप में बैठी हुई है। फिर रामपुरवा का सिंह शीर्ष स्तंभ भी है। लोरिया नंदनगढ़ का सिंह स्तंभ बिहार। फिर संकीसा का गज स्तंभ, संकीसा ये देख लीजिए, ये भी शायद टूट गया है, और ये आप देख सकते हैं कि हाथी की शायद सूंड भी अब टूट गई होगी, अन्यथा वो दिखाने की कोशिश वही है। संकीसा। सारनाथ का चतुर सिंह, आप चतुर सिंह स्तंभ, चतुर सिंह यही वाला हमारे देश में ये वाला हिस्सा केवल, ये पूरा नहीं यूज किया गया है, केवल इतना ही हिस्सा हमारा राष्ट्रीय प्रतीक बन गया है। सांची में भी मिलता है ऐसा, सांची में भी, और आप सांची का देख सकते हैं, अलग है थोड़ा सा स्ट्रक्चर, भले ही यहां पर भी चार सिंह यूज किए गए हैं एक दूसरे से पीठ से सटे हुए, तो सांची में भी लगभग वैसा ही मिलता है जैसे यूपी के सारनाथ में मिलता था। सारनाथ का अशोक स्तंभ, जो उसके बारे में अभी हमने चर्चाएं की, क्या खासियत है इन स्तंभों की, यह समझना पड़ेगा हमें। अशोक ने इन एकाश्म स्तंभों को सबसे बेहतर तरीके से विकसित और काफी विशिष्टता के साथ निर्मित किया। यूपी के सारनाथ में जो स्थित है वह सम्राट अशोक के द्वारा 250 ईसा पूर्व निर्मित था। वर्तमान में सारनाथ संग्रहालय में रखा गया ये स्तंभ के शीर्ष पर चार सिंह एक विपरीत दिशा में पीठ के बल सटे हुए हैं। नीचे घोड़ा, शेर, हाथी और बेल का अंकन है। बेल को वृषभ का भी लिखा जाता है कई जगह।
चारों पशु शक्ति के ऊपर धर्म की विजय का प्रतीक बताते हैं कि चारों पशु जो है वो शक्ति के ऊपर धर्म की विजय को दर्शाते हैं। अगर हम देखेंगे तो इसी को हमने अपना राष्ट्रीय प्रतीक माना है, पर यह कंप्लीट नहीं, केवल उसका ऊपरी हिस्सा, केवल उसका ऊपरी हिस्सा हमने राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में स्वीकार किया है। शेरों के नीचे पत्थर पर धर्म चक्र हैं और इस धर्म चक्र में बत्तीस तीलियाँ हैं। हमारे राष्ट्रीय प्रतीक में बत्तीस तीलियाँ नहीं है, चौबीस ही है। वो इसीलिए क्योंकि हम एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र हैं, इसलिए उन्होंने जरूर वहाँ से लिया, लेकिन अपनी धर्मनिरपेक्षता को दर्शाने के लिए तिलियों का नंबर बदल दिया। नीचे उल्टी आकृति की घंटी है। स्तंभ के निचले भाग पर अशोक चक्र स्थित है। तिरंगे के मध्य में अशोक चक्र भारत का राष्ट्रीय चिन्ह इसी स्तंभ से ग्रहण किया गया है। अशोक के सारनाथ स्तंभ में चक्र में तैंतीस तीलियाँ हैं, ये बत्तीस की जगह तैंतीस, जबकि भारतीय ध्वज में चौबीस तिलियाँ हैं। सारनाथ की स्तंभ में धर्म चक्र की तैंतीस तिलियाँ महात्मा बुद्ध के जीवन और शक्ति से संबंधित है। तैंतीस, तैंतीस है ये। और भारतीय ध्वज चक्र में तैंतीस की जगह चौबीस तिलियाँ भारतीय संविधान की पंथ निरपेक्षता की छवि को दर्शाती है। अशोक के फिर दूसरा, एक तो स्तंभ, अशोक के जमाने में जो स्तंभ थे एकाश्म प्रस्तर स्तंभ, ये हमें उस जमाने के इस बात को दर्शाने की कोशिश करते हैं कि कितने बेहतर लोगों ने या कितने उत्कृष्ट कलाकारों ने ऐसी रचना बनाई होगी। अशोक के अभिलेख, अभिलेख कई जगह पर बड़े-बड़े पत्थरों पर लिखे गए हैं। तो जब बड़े पत्थर पर लिखा जाता है तो उसको शिलालेख कहते हैं। जैसे आज के जमाने में पंचायत क्या करती है, दीवार पर पुताई करके लिख देती है कई प्रकार के स्लोगन, स्वच्छ भारत स्वच्छ अभियान, स्वच्छता ही हमारा परम कर्तव्य है। तो जैसे आज के जमाने में सरकारें दीवारों पर पुताई करती हैं, पांच छह साल के बाद सरकार बदली, पुताई बदल जाती है। पर वह सरकारों का दौर नहीं था, राजा महाराजाओं का दौर था। तो उन्होंने शिलालेखों पर अपने धर्म की शिक्षा को दर्शाने की कोशिश की रही कर की है उन्होंने।
शिलालेख का मतलब शिला, पत्थर पर लिखा गया लेख। जैसे पत्थरों पर कुछ जगह इस तरीके के लेख लिखे गए हैं, कुछ जगह पत्थरों पर इस तरीके से चीजों को उकेरा गया है। अद्भुत ये है कि पत्थर को वैसे काटना, मतलब जो भी इस शिलालेख को लिखने वाला व्यक्ति होगा वह पढ़ा लिखा होने के साथ साथ एक कलाकार भी होगा, तब पत्थरों पर ऐसा लिख सकता होगा। अशोक के जो शिलालेख या जिसे हम अभिलेख कहते हैं, अशोक का इतिहास मुख्यतः उसके अभिलेखों से ही पता चलता है। अशोक की साम्राज्य की सीमा का भी हमें इसी से अंदाजा लगता है, क्योंकि जहां जहां पर ये अभिलेख मिलेंगे माना जाएगा कि वहां वहां पर अशोक का कब्जा था। धर्म और प्रशासन संबंधी बड़ी जानकारियां हमें इसी से मिलती हैं। सबसे पहले चौदह वृहद शिलालेख अशोक के जो मिलते हैं, अशोक के अभिलेखों को तीन भागों में बांटेंगे। बड़े बड़े चौदह पत्थरों पर लिखे हुए चीजें मिली हैं, फिर कुछ जगह पर स्तंभों पर भी लेख मिले हैं और कुछ जगह पर गुफाओं में भी लेख मिले हैं। तो अशोक के जो अभिलेख है, जिसे हम अशोक के धर्म की शिक्षा के एक तरीके से आ, मान के चलिएगा कि मॉड्यूल हैं, जैसे कि वर्तमान में मान लीजिए मुझे आप लोग मैराथन क्लासेस में दे रहा हूं, तो वैसे अशोक ने अपने धर्म की शिक्षा को उन शिलालेखों पर उकेर के रखा कि भाई इसको याद रख लीजिए और ऐसा ही जीवन आपको व्यतीत करना होगा। तो सबसे पहले हम चौदह शिलालेख की बात कर रहे हैं। चौदह शिलालेख देखिएगा, सभी शिलालेख। शिलालेख वन, ये ऑब्जेक्टिव सवाल सीधे बने हैं यहां से, यूपीएससी नहीं पीसीएस वालों ने भी डायरेक्ट पूछा है। शिलालेख वन पर निम्न में से कौन सी विशिष्टताएं हैं, तो ये रटा होना चाहिए। इधर ध्यान देते चलेंगे सभी लोग। पशु बलि की निंदा शिलालेख वन में, समारोह पर पाबंदी, सीमित अथवा कुछ चिन्हित पशुओं की हत्या का ही समर्थन, जैसे मोर और मृग, मोर और हिरन की हत्या का ही समर्थन, बाकी सभी पशुओं की हत्या पर पाबंदी। पशु बलि की निंदा की गई है, समारोह पर पाबंदी की गई है और कुछ चिन्हित पशुओं के अलावा किसी पशु की हत्या का समर्थन नहीं किया गया। यह अशोक के चौदह शिलालेख में पहले शिलालेख पर मिला है।
आप कहेंगे कि सर ये पहला शिलालेख कैसा, तो समय के आधार पर इसका नंबरिंग किया गया है। दूसरे शिलालेख पर मानव और पशुओं का कल्याण, जैसे मान लीजिए कि संविधान की बारह अनुसूचियां है ना, बारह अनुसूचियां रटी हुई है आप लोगों को। पहली में भारत के केंद्र की, भारत के और भारतीय संघ क्षेत्र की बात की जाती है, दूसरे में बड़े पदों की बातचीत की जाती है, तीसरे में शपथ की, चौथे में राज्यसभा के सीटों की, पांचवें में जनजातियों की, छठवें में चार राज्यों की, सातवें में शक्ति का विभाजन, आठवें में भाषा, नौवें में भूमि सुधार, दसवें में दल बदल, ग्यारह में पंचायत, बारह में नगर निगम। वैसे चौदह शिलालेख आपको याद रखने हैं। पहले में पशु बलि पर ज्यादा ध्यान दिया गया है, दूसरे शिलालेख पर बातचीत की गई है मानव और पशुओं के कल्याणकारी काम की। शिलालेख तीन पर क्या किया गया है, हर पांचवें वर्ष धर्म प्रचार, जिसे रिसर्च कहा जाएगा, हर पांचवें वर्ष। तो ये पूछा जाता है कि मौर्य काल में अनुसंधान का मतलब क्या होगा। आज अनुसंधान का मतलब रिसर्च होता है, लेकिन उस जमाने में अनुसंधान का मतलब हर पांचवें वर्ष में धर्म प्रचार, बचत, धार्मिक नियम और अल्प व्यय को धम्म का अंग बताया गया। तो तीसरे में बताया गया है बचतों के बारे में, एक तरीके से साधारण जीवन व्यतीत करने के बारे में, कम से कम खर्च को करने के बारे में। शिलालेख चार में धम्म नीति के बारे में वर्णन मिलता है। शिलालेख पांच, लोगों को धम्म में प्रवृत्त करने और धम्म में प्रवृत्त लोगों के कल्याण के लिए एक धम्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति होगी। ये महामात्र उस धम्म से जुड़े हुए लोगों के लिए काम करेगा। एक अधिकारी, एक मुखिया समझ लीजिए, जो धम्म में काम करने वाले लोगों के लिए काम करेगा। शिलालेख छह में सक्रिय प्रशासन, एक बेहतर व्यापार की जानकारी और आत्मनियंत्रण की शिक्षा। स्वयं को क्या-क्या कंट्रोल करना चाहिए, स्वयं ने क्या-क्या अपने ऊपर नियंत्रण करना चाहिए, एक बेहतर प्रशासन, एक बेहतर व्यापार की जानकारी। शिलालेख सात में विभिन्न धर्मों के बीच धार्मिक सहिष्णुता की बात की गई है। विभिन्न धर्मों के बीच धार्मिक सहिष्णुता। शिलालेख आठ में धम्म की नीति की व्याख्या है कि क्या धार्मिक पॉलिसी है, और आखेट का मतलब होता है शिकार के बदले धम्म यात्रा करिए, शिकार जाने की जगह पर धार्मिक यात्रा करिए, लोगों की मदद करिए, धम्म का प्रचार करिए। शिलालेख नौ, विवाह, जन्म उत्सव आदि पर खर्चीले समारोह की पाबंदी और शिष्टाचार को अपनाने की बातचीत है।
याद तो अभी करवाऊंगा बेटा मैं, याद इसलिए भी करना है, जैसे बारह अनुसूचियां हुई, उधर याद करिए सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी याद करवाए मैंने आप लोगों से। पहला सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल याद करते चलिए, तो अभी ये बारह भी याद करेंगे ऐसे ही। पहले वाले में हमने बात कही है गरीबी, दूसरे वाले में हमने बात कही है भूखमरी, तीसरे में शिक्षा, चौथे में स्वास्थ्य, पांचवें में महिला पुरुष समानता, छठवें में जल की बात, स्वच्छ जल की उपस्थिति, सातवें में नवीकरणीय ऊर्जा, आठवें में याद करिएगा पिछली बार भी हम आठवां कंफ्यूज हुए थे तो थोड़ा देखते चलना, नौवें में इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट की बातचीत, दसवें में सभी प्रकार की समानता, ग्यारहवें में सस्टेनेबल शहरों के बारे में चर्चा है, फिर बारहवें में हमने बात कही थी, बारहवां वाला फिर कंफ्यूज कर रहे हैं, तेरहवें में हमने क्लाइमेट चेंज, चौदह में जल के भीतर के जीवन का संरक्षण, पंद्रह में भूमि, सोलह में शांति और सत्रह में सहयोग। वैसे ही अभी याद करेंगे हम, आठवां और बारहवां कमेंट्स करते चलिएगा आप लोग। तो पहला शिलालेख किस बारे में? तो पहले शिलालेख में पशुओं की हत्या को रोकने की। तो पहला शिलालेख अशोक कह रहे हैं पशुओं की हत्या नहीं करनी चाहिए। तो पहला ज्ञान हत्याओं को रोकने का, पशुओं की, और समारोह पर पाबंदी। शिलालेख दूसरा मानव और पशुओं का कल्याण। तो ऑब्वियसली पहले पशुओं की हत्या को रोकिए, समारोह मत करिए क्योंकि उसी में पशु बलि होती है। तो दूसरे में कहेंगे पशुओं का कल्याण, पशुओं का, मनुष्य का कल्याण। तीसरे में हर पांचवें वर्ष धर्म प्रचार करना चाहिए, जिसे अनुसंधान कहेंगे। बचतें करनी चाहिए, कम खर्चा करना चाहिए और धार्मिक नियमों का पालन। चौथे में धम्म की नीति के बारे में, तो शिलालेख चार, चार शिलालेख में धम्म नीति चार शब्दों से मिलकर बना धम्म नीति। तो पहले में हत्या का विरोध करवाएंगे, समारोह पर पाबंदी लगाएंगे। दूसरे में मनुष्य और पशुओं का कल्याण करवाएंगे। तीसरे में तीन बातें, बचत कम करिए, अल्प खर्चा करिए, धार्मिक नियमों का पालन करिए और हर पांच साल में धर्म प्रचार करने जाइए, जिसे अनुसंधान करेंगे। चौथे में धर्म नीति की बातचीत करेंगे। पांचवें में लोगों को धम्म में प्रवृत्त करने के लिए एक महामात्र नामक अधिकारी होगा, महामात्र नामक अधिकारी को शामिल किया जाएगा। महामात्र शिलालेख पांच में आएगा, महामात्र पांचवें में। छठवें में प्रशासन की बातें करेंगे, व्यापार के बारे में बातचीत करेंगे और अपने आत्मनियंत्रण की शिक्षा। तो प्रशासन, व्यापार और आत्मनियंत्रण की शिक्षा पर बातचीत कर पाएंगे। एडमिनिस्ट्रेशन, मजबूत व्यापार और आत्मनियंत्रण। सातवें में, सातवां बड़ा महत्वपूर्ण होता है धार्मिक सहिष्णुता।
सभी धर्मों के प्रति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, हिंदू धर्म के प्रति आपस में मतभेद नहीं होना चाहिए, बल्कि वे एक दूसरे की मदद कर सकेंगे। आठवें में धम्म नीति, जैसे चार में धम्म नीति थी वैसे आठवें में उसकी व्याख्या और शिकार के बदले धम्म यात्रा को अपनाने की बात। नाइन में, नौवे में विवाह, जन्म उत्सव आदि पर खर्चीले समारोह समारोह पर पाबंदी। नौ, मुझे लगता है शिलालेख नौ, जैसे कि विवाह सात फेरों वाला होता है तो सात फेरों के साथ दो जोड़ते चलिए, क्योंकि अशोक है तो पुराने जमाने के लोग हैं, नब्बे नंबर पर लेकर गए, खर्चीले कम करने चाहिए। दसवें पर, तो दसवें से पहले फिर वापस शुरू करते हैं। पहले तो पशुओं की हत्या को रुकवाइए और समारोह कम करिए। दूसरे में मनुष्य और पशुओं का कल्याण करिए। तीसरे में हर पांचवें वर्ष धर्म प्रचार करने के लिए अनुसंधान करना चाहिए, बचत करनी चाहिए, अल्प व्यय करना चाहिए, नियमों का पालन। चौथे में धम्म नीति के बारे में बताया गया है। धम्म नीति के बाद पांचवें पर बातचीत करेंगे तो वो कहेंगे पांचवें में महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति। छठवें में जहां पर बातचीत आएगी व्यापार की और आत्मनियंत्रण की, व्यापार, प्रशासन, आत्मनियंत्रण। सातवें में, क्योंकि सातवां बड़ा महत्वपूर्ण है, धार्मिक सहिष्णुता की बात होगी। आठवें में भी धम्म नीति की व्याख्या और शिकार करने की जगह धर्म प्रचार करिए। नौवें में विवाह से जुड़ा हुआ, जन्मोत्सव से जुड़े हुए खर्चीले समारोह कम करने की बातचीत है। दसवें में अशोक विभिन्न संप्रदायों के बीच असंतोष से चिंतित थे, मतलब विभिन्न धर्म या संप्रदाय में जो भी एक तरीके से अनसेटिस्फिकेशन था। ब्राह्मण और श्रमणों के प्रति समान भाव, राजा और उच्च अधिकारी हमेशा प्रजा के हित में सोचेगा। दसवें में समानता की बातचीत है कि राजा और राजा और जो उच्च वर्ग है, संपन्न वर्ग है, उन्होंने प्रजा के विषय में सोचना चाहिए। शिलालेख ग्यारह, एक और एक ग्यारह, धर्म के वरदान को सर्वोत्तम बताया। धर्म का जो वरदान है वो सबसे बेस्ट। बारह में स्त्री महामात्रों की नियुक्ति, बताना पांचवें में था महामात्र, महामात्र पांचवें में था। बारहवें में बताया कि स्त्री भी महामात्र बन सकती है और धार्मिक सहिष्णुता फिर से बताने की कोशिश है, जो छठवें में बताया था वो बारहवें में भी बता रहे हैं, सातवें में जो बताया था वो बारहवें में भी।
शिलालेख तेरह पर कलिंग युद्ध, उड़ीसा, अशोक का हृदय परिवर्तन, पड़ोसी राजाओं का वर्णन, मौर्य साम्राज्य के पश्चिम के पड़ोसी राजाओं का उल्लेख जिनके साथ अशोक के राजनीतिक संबंध थे, मतलब अब विदेशी राजाओं के बारे में भी जानकारी। और Antiochus Syria, Ptolemy Philadelphus, Magas, Alexander, Antigonus Gonatas, मकदुनिया, मतलब इन राजाओं के बारे में भी जानकारी तेरह में। तो कलिंग युद्ध, अशोक का हृदय परिवर्तन, उसके अलावा पड़ोसी राजाओं का वर्णन, विशेष करके पश्चिमी राजाओं के बारे में जानकारी हमें तेरहवें शिलालेख में मिलती है। और चौदहवें शिलालेख में धार्मिक जीवन जीने की प्रेरणा, तेरह शिलालेखों में जो त्रुटियां हुई है उसे चौदहवें शिलालेख में सुधारा गया है। अभी याद करवाएंगे हम आपको। तो चौदह शिलालेखों में देखते हैं कितने याद हमें भी हो गए और आपको भी। चौदह शिलालेखों में पहला शिलालेख है कि हत्या पशुओं की करनी नहीं चाहिए, समारोह को नियंत्रित या बंद करना पाबंदी लगा दी गई। फिर दूसरे में मानव और पशुओं के कल्याण की बातचीत है। तीसरे में हर पांचवें वर्ष धर्म प्रचार करना चाहिए, जिसे अनुसंधान कहेंगे, जो बताया गया है। खर्चे कम करिए, बचतों को बढ़ाइए, धार्मिक नियमन। चौथे में धम्म नीति के बारे में बताया है। पांचवें में महामात्र एक अधिकारी की नियुक्ति। फिर बारहवें में बताया था कि महिला महामात्र। फिर छठवां वाला जो है, छठवां वाला किस बातों को बताएगा मैं भूल रहा हूं, छठवां बताइएगा मुझे। सातवें में धार्मिक सहिष्णुता के बारे में बताने की कोशिश की गई है, सातवें में धार्मिक सहिष्णुता। पांचवा, पांचवें वाले पर आते हैं, पांचवा नहीं सॉरी छठवें वाले पर प्रशासन, व्यापार और आत्मनियंत्रण। प्रशासन, व्यापार और आत्मनियंत्रण छठवें में। सातवें में धार्मिक सहिष्णुता। आठवें में वही धम्म नीति और शिकार के बदले धम्म यात्रा पर जाए। फिर नौवें में विवाह जन्म उत्सव की बात है। दसवें में सभी प्रकार के धर्म के समानता की बात की, विभिन्न धर्म संप्रदायों में असंतोष से चिंतित है, ब्राह्मण श्रमणों के प्रति समान भाव, राजा और उच्च अधिकारी ने प्रजा का हित सोचना चाहिए। ग्यारह में धर्म के वरदान को सबसे बेस्ट बताया। बारहवें में हम देख चुके हैं। तेरह में कलिंग युद्ध, अशोक का हृदय परिवर्तन, राजाओं का वर्णन, और जो आखिरी है उसमें तेरह अभिलेखों की जो गलतियां थी उसे भी बता दिया गया, साथ ही साथ धार्मिक जीवन जीने की प्रेरणा दी गई। ये चौदह अभिलेख हमें याद होने चाहिए। जरा एक बार तेजी से कमेंट्स करिएगा, पूरे याद हो गए चौदह लोगों को?
क्योंकि सवाल बनने का मटेरियल है ये। अब आते हैं वृहद शिलालेखों के प्राप्ति स्थल, ये कहां कहां मिले हैं। तो ये जो चौदह शिलालेख मिले ये कहां कहां मिले हैं। शाहबाजगढ़ी अभिलेख आधुनिक पाकिस्तान के पेशावर जिले में 1836 में जनरल कोर्ट के द्वारा खोजा गया। बारहवें शासन देश के अतिरिक्त अन्य सभी शासनादेश इसमें उल्लेखित है। मतलब जो चौदह थे उसमें से बारहवें को छोड़ दीजिए। शाहबाजगढ़ी संभवतः अशोक के साम्राज्य में विद्यमान यवन प्रांत की राजधानी रही होगी, जो शाहबाजगढ़ी आधुनिक पाकिस्तान के पेशावर जिले में मिलता है। वहां पर इस तरीके के जो शिलालेख मिले हैं जिसमें चौदह में से लगभग सभी हैं, केवल बारहवें को छोड़कर, और उसके बारे में बताया गया है कि यह जगह कौन सी होगी। फिर है मानसेहरा अभिलेख, पाकिस्तान के हजारा जिले में मानसेहरा से तीन शिलालेख मिले हैं। पहले पर प्रथम आठ के बारे में है, दूसरे पर नौ से बारह के बारे में है और तीसरे पर तेरह और चौदह। सोचिए, मानसेहरा वाली जगह पर सारे चौदह के चौदह शिक्षक शिक्षाओं को दिखाया गया है। पहले दो शिलालेख की खोज जनरल कनिंघम के द्वारा हुई और तीसरे शिलालेख की खोज पंजाब पुरातत्व विभाग ने की थी। तो आप अब ये भाषा तो शायद ही दिखाई दे, लेकिन ये खोजे गए हैं पूरे के पूरे चौदह शिक्षाओं को। फिर तीसरा है कालसी अभिलेख, क्योंकि जो अभी अशोक था उनका शासन जहां जहां होगा लगभग सभी जगह पर इनको पहुंचाया गया होगा। सभी जगह चौदह के चौदह पहुंचाए गए होंगे, लेकिन ढाई हजार वर्षों में कुछ जगह पर कुछ शिलालेख खत्म हो गए होंगे, कुछ टुकड़ों में बढ़ गए होंगे। कितनी टाइम के बाद हम इस पर चर्चाएं कर रहे हैं तो कितने राजा आए और गए, कुछ ने बचाया होगा, कुछ ने तोड़ने का काम भी किया होगा। उत्तराखंड के देहरादून जिले में स्थित है कालसी अभिलेख, यमुना और टोंस नदी के संगम पर। जी महोदय, देहरादून उत्तराखंड में टोंस नदी मिलती है। एक टोंस नदी प्रायद्वीपीय पठार से निकलकर, आप याद करिए, सोन केन टोंस, सोन नदी टोंस नदी डायरेक्ट गंगा की सहायक, ये भी वहां मिलेगी। 1860 में कालसी अभिलेख खोजा गया था। गिरनार अभिलेख गुजरात प्रांत के काठियावाड़ में जूनागढ़ के समीप गिरनार की पहाड़ियों से, गिरनार से रुद्रदामन और समुद्रगुप्त के लेख भी मिले हैं।
1822 में कर्नल टॉड द्वारा खोजा गया। गिरनार अभिलेख शिलालेख दो के भागों को दर्शाता है। गिरनार लेख अपेक्षाकृत सबसे सुरक्षित अवस्था में है। आप देख सकते हैं किस तरीके के उन पत्थरों पर पूरे संदेश को उकेरा गया था जो दूसरे में था। दूसरे में मानव कल्याण के बारे में चर्चाएं की गई थी। फिर धौली तथा जौगढ़ अभिलेख वर्तमान उड़ीसा के पुरी और गंजाम जिले में स्थित गिरनार से रुद्रदामन और समुद्रगुप्त के भी, गिरनार वाला तो हमने देख लिया। धौली अभिलेख जो है 1837 में कीटो द्वारा खोजा गया और जौगढ़ अभिलेख जो 1850 में वॉल्टर इलियट, अंग्रेजों ने खोजे खोजे हैं सब कुछ। दोनों शिलालेखों में ग्यारहवें और तेरहवें तक के लेख नहीं है, ग्यारहवें से लेकर तेरहवें तक के लेख नहीं है। इनके स्थान पर दो नए लेख खुदे जिन्हें जन पदवासियों को दिए गए आदेश है, इसलिए धोली और जोगड़ को दो पृथक कलिंग प्रज्ञापन शिलालेख कहा जाता है। मतलब जितने हमने शिलालेख देखे सभी में चौदह शिक्षाएं हैं, या दो अतिरिक्त शिक्षाओं को दिया गया है उड़ीसा के। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये भी। आज भले ही हमारे लिए कठिन हो पढ़ना, लेकिन शायद इतिहासकारों के लिए एक बेहतरीन मौका है। इरागुड़ी या एरगुड़ी या एरे गुड़ी अभिलेख आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले में पत्थरों के छह टीलों पर अशोक के शिलालेख और लघु शिलालेख उत्कीर्ण है। उन्नीस सौ उनतीस में अनुघोष द्वारा खोजे गए। इरागुड़ी लेख में लिपि की दिशा दाएं से बाएं हैं, जबकि अन्य सभी में यह बाएं से दाएं हैं। मतलब इरागुड़ी में उल्टा लिखा गया है। इस पॉइंट पर भी ध्यान देना, ऑब्जेक्टिव सवाल का मटेरियल है ये। सोपारा अभिलेख महाराष्ट्र के थाना जिले में एक खंडित शिला पर आठवें शिलालेख के कुछ भाग हैं। अनुमानतः पहले यहां सभी चौदह होंगे, लेकिन अब बचा वही होगा। तो ये आठवें नंबर का शिलालेख, आठवें में क्या लिखा गया था याद करिए, धम्म नीति और आखेट करने की जगह शिकार करने की जगह धर्म प्रचार करिए। दो लघु शिलालेख जिसके बारे में हमने चर्चाएं की, इन लघु शिलालेख को प्रथम और लघु शिलालेख द्वितीय कहा गया। इन दोनों का निर्माण दो सौ अट्ठावन से 250 ईसा पूर्व में खुदवाए गए होंगे। पहले लेख में अशोक के व्यक्तिगत जीवन को बताया गया है और दूसरे में धर्म सारांश। लघु शिलालेखों को प्रथम और द्वितीय में विभाजन का प्रमुख आधार उनके प्राप्ति स्थल का उत्तर और दक्षिण में होना है। स्वाभाविक रूप से लघु शिलालेख चौदह वृहद शिलालेखों से छोटे हैं और इसीलिए इनको लघु शिलालेख कहते हैं।
प्रथम शिलालेख को ब्रह्मगिरी लेख, सिद्धपुर लेख, रामेश्वर लेख या जातिंग लेख मैसूर कर्नाटक में, सहसराम लेख बिहार में और बराट मास्की गवीमठ लेख मध्य प्रदेश में। मतलब इन सारी जगह पर ये छोटे आदेश अशोक के जीवनी का वर्णन यहां मिलता है। दूसरे शिलालेख का जो वर्णन है वो कर्नाटक में सिद्धपुर में, कर्नाटक ब्रह्मगिरी में, मस्की रायचूर कर्नाटक में, मस्की वाले शेख केवल इसी में अशोक का नाम है। अन्य लेखों में अशोक को देवना प्रिय, प्रियदर्शी आदि शब्द, तो अशोक ने अपना ओरिजिनल नाम नहीं यूज किया है, केवल इसी लेख में है, बाकी अन्य लेखों में देवना प्रिय, प्रियदर्शी जैसा नाम उपयोग किया है। मैं रिपीट कर रहा हूं, कई लोगों के मस्तिष्क की सीमाओं का उल्लंघन हो गया हो शायद। अशोक के दौर में सबसे पहले एकाश्म स्तर स्तंभ हमने देखे, जो बड़े बड़े खंबे नुमा संरचना होती थी, उस पर भी धम्म की शिक्षाएं मिलती थी। पर अशोक ने चौदह अभिलेखों को उत्कीर्णित किया था और यह पूरे भारत में जहां जहां उनका साम्राज्य था वहां उन्होंने प्रसारित की थी धम्म की शिक्षाएं। हमने उन चौदह शिक्षाओं को देखा सीक्वेंस वाइज, फिर उनकी जगह कि आज के दौर में उनका जगह कहां पर मिलता है, इससे पता चलता है कि वहां पर अशोक का पूरा शासन और नियंत्रण रहा होगा। इसके अलावा दो छोटे अभिलेख भी मिलते हैं जो आकार में छोटे हैं, एक में अशोक की जीवनी है, दूसरे में धर्म का वर्णन किया गया है। ये भी कई जगह पर मिलते हैं, मध्य प्रदेश से लेकर कर्नाटक तक में। फिर हमने दूसरे वाले के बारे में भी विस्तार पूर्वक पढ़ा। अभी भी अशोक के बारे में ही हम जानने की कोशिश कर रहे हैं, तो इनके नामों पर भी ध्यान दीजिएगा, प्रश्न उस पर भी पूछा जाता है। अब आते हैं स्तंभ अभिलेख, मतलब स्तंभों पर इस तरीके की जानकारी जो उकेरी गई है, जैसे कि रुतिराई स्तंभ अभिलेख। क्या लिखा है रुतिराई वाले में? स्वतंत्र प्रकार का अभिलेख है ये लेख। रुमनीन देई और निगलीवा में पाए गए हैं, दो जगहों पर। खोज फ्यूरर ने की थी। देखो, अंग्रेजों ने जब 1800 के जमाने में इसको खोजा, तब उनमें से कई लोगों की बुद्धि खुली कि ये भारतीय लोग जिन्हें हम अज्ञानी, अनपढ़, भेड़ बकरी चराने वाले समझ रहे हैं, इनका प्राचीन काल तो देखो अद्भुत है, अद्भुत है कि ऐसा प्राचीन काल तो यूरोप का भी नहीं था। इनके प्राचीन काल में किस तरीके के विचार थे, क्या संस्कृति रही होगी, किस तरीके का कला रही होगी, आर्किटेक्चर कितना बेहतर रहा होगा, और इसलिए वह भारत के प्राचीन इतिहास की ओर आकर्षित हुए और इसीलिए उन्होंने भारतीयों के प्रति भी सम्मान का भाव व्यक्त किया।
जिन अंग्रेजी गधों ने, बुरा शब्द कहूंगा लेकिन कारण है कि उन्होंने इतना शोषण किया है भारतीयों का, उन्हें गधा कहने का हक हर भारतीय को है, क्योंकि उन्होंने निहत्थे लोगों की हत्याएं भी की है। तो उन गधों में जो गधे ऐसे थे जिन्होंने ज्ञान नहीं अर्जित किया, उन्हें लगता था कि भारतीय लोगों के पास बुद्धिमत्ता के नाम पर कुछ भी नहीं है। तो यदि हम बातचीत करें तो उनमें से कई लोगों ने इस चीजों को जब खोजा तो उनका आकर्षण प्राचीन भारत की ओर बढ़ा। दोनों ही स्थान नेपाल के तराई में मिलते हैं, इसलिए यह तराई लेख के नाम से जाना जाता है। इसको रुति, रुति राई स्तंभ अभिलेख, इन लेखों से प्रामाणिक रूप से पता चलता है कि अशोक ने बुद्ध के जीवन से संबंधित पवित्र स्थानों की यात्रा भी की थी। फिर है लुम्बिनी स्तंभ लेख। अगर आप देखेंगे लुम्बिनी का स्तंभ लेख, वहां पर भी लुम्बिनी लेख में बुद्ध को शाक्य मुनि कहा गया है। शाक्य मुनि के अतिरिक्त पांच पूर्व बुद्धों का उल्लेख भी है। किस शिलालेख पर या किस स्तंभ लेख पर पांचों बुद्धों का वर्णन है? तो पांचों बुद्धों के नाम विपसी, वेशभुना, ककुसद, तथता को कोनागम। मतलब अगर हम बात करें तो पूर्व पांचों बुद्ध विपसी, विपशियन, वेशभुना, विश्वभू, ककुसद, क्रकछद, तथता कोनागमन, कनक मुनि इनके रूप में वर्णित किया गया है। दिल्ली टोपरा स्तंभ, अब सरकार ने उसके चारों तरफ बाड़ लगा दी सुरक्षित करते हुए। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर खिजराबाद जिले में टोपरा नामक स्थान पर मिला था, लेकिन बाद में फिरोज शाह तुगलक के जमाने में उसे दिल्ली लाया गया। फिरोज शाह ने इसे कोटला फिरोजाबाद स्थापित करवाया। फिरोज शाह की लाट, भीमसेन की लाट, दिल्ली शिवालिक लाट, सुनहरी लाट आदि नाम से भी इसको जाना जाता था। अशोक के सातों अभिलेखों का नाम उत्कीर्ण है, जबकि अन्य पर केवल छह ही हैं। जेम्स प्रिसेप वाचन कर अंग्रेजी में अनुवाद प्रकाशित किया था। कंगनहल्ली अभिलेख कर्नाटक के कुलबर्गा जिले में ब्राह्मी लिपि में एक एकल पंक्ति में राण्यो अशोक उल्लेखित है। तो अगर हम बात करें स्थापत्य कला के रूप में सिंधु घाटी सभ्यता के शहरी शासन के बारे में पता चलता है, तो मौर्य काल की स्थापत्य कला के बारे में हमें जानकारी मिलती है कि किस तरीके से धर्म के प्रचार के लिए अशोक ने स्तंभ लेख और अभिलेख या शिलालेखों का उपयोग किया था।
अब कुछ फैक्ट पर आते हैं, ध्यान देना सभी लोग। सांची सारनाथ का लघु स्तंभ लेख अशोक अपने महामात्रों को संघ भेद रोकने का आदेश देते हैं कि भाई जो संघ अलग अलग बनाए गए हैं, कई संघ सभी का काम धर्म प्रचार है, उनके बीच में कंपटीशन ना हो। दक्षिणी बिहार के गया जिले में स्थित बराबर नामक पहाड़ी की तीन गुफाओं की दीवारों पर अशोक के लेख उत्कीर्ण मिले हैं। इनमें अशोक द्वारा आजीवक संप्रदाय के साधुओं के निवास के लिए गुहा दान में दिए जाने का विवरण दिया है। सभी गुहा लेख प्राकृत भाषा में या तथा ब्राह्मी लिपि में है। केवल दो शाहबाज गढ़ी और मान सेहरा की लिपि ब्राह्मी ना होकर खरोष्टी लिपि भी है। पॉइंट टू बी नोटेड वाला सवाल है। दो शाहबाज गढ़ी और मान सेहरा की लिपि, खरोष्टी लिपि उल्टी लिखी जाती है, दाई से बाई ओर। ये देखना, ये दाया है और ये बाया है, तो ऐसे लिखी जाएगी, ऐसे लिखी जाएगी जैसे उर्दू लिखी जाती है, तो ये खरोष्टी लिपि है और प्राकृत और ब्राह्मी लिपि बाएं से दाएं लिखी जाती है। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख में अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है। अशोक के अधिकांश शिलालेखों में उसे प्रियदर्शी या देवानम प्रिय कहा गया है। पूछा गया है प्रियदर्शी या देवानम प्रिय, देवानम प्रिय। मौर्यकालीन स्तंभ और ईरानी स्तंभ। अब यहां पर जब मौर्य काल में स्तंभ मिले, ऐसे ईरान में भी स्तंभ मिले, तो वहां का इतिहासकार दावा करेगा कि हमने भारत को सिखाया, हम लोग कहेंगे कि भारतीयों से सीखकर ईरान वाले सीखे होंगे, पर दोनों के स्तंभ में अंतर भी मिलता है। तो ये कहा नहीं जा सकता कि किसने किससे सीखा, तो ये कई बार पूछा जा सकता है। मौर्यकालीन स्तंभ और ईरानी स्तंभ, जो अशोक के स्तंभ हैं वो एक ही पत्थर से निर्मित है, जबकि ईरानी स्तंभ कई पत्थर जोड़कर बनाए गए हैं। अशोक के स्तंभ में बिना चौकी या आधार के भूमि पर हैं, जबकि ईरानी स्तंभ में नीचे बकायदा एक चौकी बनाई जाती थी, फिर उस पर स्तंभ लगाया जाता था। ईरानी स्तंभ विशाल भवनों में है, जबकि अशोक के स्तंभ सार्वजनिक स्थानों पर लगाए गए हैं। अशोक स्तंभों के शीर्ष पर पशु की आकृति है, ईरानी स्तंभ पर मनुष्य की आकृति है। अशोक के स्तंभ नीचे से ऊपर की ओर पतले होंगे, नीचे से ऊपर की ओर पतले होंगे, जबकि ईरानी स्तंभ चौड़ाई नीचे से ऊपर तक एक जैसी रहती है। पॉइंट टू बी नोटेड वाले बिंदु है ये। सीधा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सभी सवालों का मटेरियल रहेगा। अशोक के स्तंभ एकाश्म पत्थर से हैं, ईरानी स्तंभ कई पत्थरों से जोड़कर बनाए गए हैं। अशोक के स्तंभ में नीचे कोई आधार नहीं है, जबकि ईरानी स्तंभ में आधार होते हैं। ईरानी स्तंभ भवन के अंदर बनाए गए हैं, अशोक ने सार्वजनिक जगह पर बनाए हैं। अशोक के स्तंभ शीर्ष पशुओं की आकृति है, ईरानी स्तंभ पर मनुष्य की आकृति है। अशोक के स्तंभ धीमे धीमे पतले होते जाते हैं, जबकि ईरानी स्तंभ लगभग चौड़ाई समान रहती है। ये ईरानी स्तंभ है और ये अशोक का स्तंभ है। नीचे से ऊपर आप देखते चलेंगे एक ही पत्थर है, जबकि यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर कई टुकड़ों में बनाए गए हैं, डिजाइन वाले हैं और घरों के भीतर बनाए गए हैं। ये घरों के भीतर बनाए गए हैं। इसकी पीडीएफ चैनल विनल पर सब मिल जाती है आपको। पीडीएफ के लिए जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी चीजें मिल जाएगी। आप चीजों को थोड़ा सुनने पर ज्यादा ध्यान दीजिएगा सभी लोग प्लीज। फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, ये सारे पॉइंट पूरे हाईलाइट पॉइंट है। दो बार तीन बार क्लास को देखना ताकि एक बार में याद हो जाए। और यकीन मतलब आपको मैं बता दूं कि इससे ज्यादा बेहतर कुछ नहीं हो सकता है इतने कम समय में चीजों को रिवाइज कराने के लिए। चंद्रगुप्त का कुम्हरार का प्रासाद महल। अब मौर्य काल में कुछ अलग अलग राजा है, क्योंकि अशोक ने तो बहुत कुछ किया, तो क्या बाकी राजाओं ने कुछ नहीं किया था? बाकी राजाओं ने भी बहुत कुछ कार्य किए थे, तो जानते हैं कि उनके बारे में अब शायद बहुत सारी चीजें खत्म हो गई। अब सोचिए, चंद्रगुप्त का कुम्हरार का प्रासाद, प्रासाद मतलब महल होता था। ये चित्र देखकर लगता है किसी एंगल से कि ये महल है, क्योंकि अब इतने लंबे समय के बाद वह जर्जर नहीं, मिट्टी में मिल गया है। और ये इस बात का प्रमाण है कि अच्छे अच्छे राजा महाराजाओं के महल खत्म हो गए, तुम किस बात के गुरूर में हो? कुछ लोगों को बड़ा गुरूर होता है ना कि हमारा महल है, हमारा बहुत बड़ा घर है, या कई सारे गुरूर होते हैं। तो उन्हें दिखा दूं मैं कि चंद्रगुप्त जैसे साम्राज्य वाले राजा का, चंद्रगुप्त जैसे राजा का आज महल खंडरों में तब्दील हो गया है, तो हमारी क्या औकात है। सीखने जैसी बातचीत भी है। राजकीय कला का सबसे पहला उदाहरण मौर्य काल में महल के रूप में दिखाने वाली चीजें।
चंद्रगुप्त के द्वारा निर्मित और अशोक के द्वारा विस्तारित। एरियन नामक तत्कालीन इतिहासकार के द्वारा इसका वर्णन, उस जमाने के इस इतिहासकार ने वर्णन किया था। पटना के निकट कुम्हरार गांव में है। सोचिए, वो गांव भी आज विकसित नहीं हो पाया, गांव का गांव रह गया और पटना बड़ा हो गया। जीर्ण अवस्था में विद्यमान है। 140 फुट की लंबाई, 120 फुट की चौड़ाई है। अधिकांशतः लकड़ी से निर्मित रहा होगा। पॉलिश युक्त बलुआ पत्थर का प्रयोग है। फायान मानव द्वारा नहीं बल्कि देवों द्वारा निर्मित है, ऐसा कहना था फायान का। नगर निर्माण मुख्यतः पाटलिपुत्र के आधार पर, क्योंकि ये जो मौर्य काल का केंद्र था पाटलिपुत्र था, तो जैसे सिंधु घाटी का नगर देखा हमने, मोहनजोदड़ो विशिष्ट था, वैसे उस जमाने के नगरों के बारे में जानकारी पाटलिपुत्र के अध्ययन से पता चलती है। तो नगरों की सुरक्षा के लिए चार दीवारी यहां पर भी थी। दीवारों के चारों ओर बाहर की तरफ 60 फीट गहरी और 600 फीट चौड़ी खाई बनाई जाती थी। ऐसा इसलिए शायद नगर की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए 60 फीट गहरी कोई साधारण चीज नहीं है। 60 फीट गहरी और 600 फीट चौड़ी, बहुत बड़ी खाई होगी ये। मेरे हिसाब से 600 फीट चौड़ी तो बहुत ज्यादा हो गई, चौड़ाई कम होनी चाहिए। नगरों में आने जाने के लिए 64 दीवारें, मतलब रास्ते रहेंगे। मकान अधिकांश लकड़ी के बने होते थे। पक्की ईंटों के प्रयोग को लेकर अभी इतिहासकार को कंफर्म नहीं है कि इस जमाने में पक्की ईंटें यूज हुई कि नहीं। हड़प्पा सभ्यता जैसी नगर नियोजन नहीं मिलता है। उत्खनन के दौरान कोई विशेष साक्ष्य तक नहीं मिले। अशोक के द्वारा कई नगरों की स्थापना कश्मीर में श्रीनगर और नेपाल में ललितपट्टन जो अशोक के द्वारा निर्मित कहे जाते हैं। इस जमाने की कुछ गुफाएं आज भी प्रमाणित करती है चीजों को। पत्थरों को काटकर गुफाओं का निर्माण मौर्य काल में देखा गया। विशेषकर ये गुफाएं बौद्ध भिक्षुकों के लिए समर्पित थी। अशोक द्वारा गया के समीप बाराबर की पहाड़ियों में गुफाओं का निर्माण प्राचीनतम गुफा, गुफा दुदामा है। अशोक के पौत्र दशरथ ने नागार्जुनी पहाड़ियों में 3 गुफाओं का निर्माण किया। इसमें सबसे बड़ी गुफा गोपी गुफा है। ये बाराबर की पहाड़ियों में, बाराबर, बाराबर की पहाड़ियों में मिलने वाली गुफा है, जो बाराबर की पहाड़ियां हैं। अशोक के द्वारा गया के समीप बाराबर की पहाड़ियों की गुफा है। ये नागार्जुनी पहाड़ियों की 3 गुफाएं हैं। नागार्जुनी पहाड़ियों की अशोक के पुत्र दशरथ ने नागार्जुनी पहाड़ियों की 3 गुफाएं फिर उदयगिरी में भी कुछ गुफाएं मिलती है, मध्य प्रदेश में स्थित चंद्रगुप्त द्वितीय के संरक्षण में पांचवी शताब्दी ईस्वी के प्रारंभ में। दीवारों पर मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। वराह या विष्णु के सुअर अवतार की मूर्ति उल्लेखित है। वराह अवतार, जिसे विष्णु जी ने वराह अवतार में पूरी पृथ्वी को अपने सींग पर उठाया था। शिव, नरसिंह, नारायण विश्राम करते हुए विष्णु को समर्पित गुफाएं हैं ये। तो ये मध्य प्रदेश के उदयगिरी में मिलने वाली गुफाओं के बारे में जानकारी है। फिर स्तूप निर्मित किए गए थे, जो बुद्ध के जुड़े हुए शरीर के जो अवशेष थे उसको संरक्षित करते हुए स्तूप बनाए गए थे यहाँ बड़ी संख्या में। स्तूप का मतलब होता है पाली भाषा में ढेर, एक गोल टीले के आकार की रचना, अन्य नाम चैत्य भी कहते हैं क्योंकि चिता के स्थान पर निर्मित है। चैत्य चिता के स्थान पर निर्मित है बुद्ध की अस्थियों को रखने के लिए। हालांकि स्तूप का उल्लेख सर्वप्रथम ऋग्वेद में अग्नि की उठती हुई ज्वाला, मतलब ऋग्वेद में स्तूप शब्द का मतलब होता है अग्नि की उठती हुई ज्वाला जब कहीं पर भी हवन किया जाता होगा उस समय। किंतु पुरातत्विक साक्ष्य बौद्ध और जैन धर्म के संदर्भ में ही है। जैन धर्म से संबंधित सभी स्तूप नष्ट हो गए हैं, अन्यथा जैन धर्म में भी स्तूप होते थे। बौद्ध साहित्य दीर्घ निकाय अंगुत्तर और मझिम निकाय में स्तूप की जगह थूप शब्द का उपयोग किया गया है। तो बौद्ध साहित्य, जैसे कि हिंदू साहित्य में चार वेद हैं, वैसे बौद्ध साहित्य में अंगुत्तर हैं और मझिम निकाय हैं। यहाँ स्तूप की जगह पर थूप शब्द का उपयोग किया गया है। स्तूप का निर्माण ईंट, पत्थर, मिट्टी से हुआ है। सामान्यतः इनको स्तूप का आकार उल्टा रखे कटोरे की तरह गोलाकार है। बुलबुले की भांति अंडाकार भाग अंड कहलाता है। धीरे धीरे अंडाकार भाग का शीर्ष चपटा होता है और उस चपटे शीर्ष पर जो संरचना बनती है उसे हर्मिका कहते हैं। हर्मिका के ऊपर बुद्ध के अवशेष रखे हैं। स्तूप का सर्वाधिक पवित्र और महत्वपूर्ण भाग हर्मिका ही है। हर्मिका के शीर्ष भाग पर एक छतरी नुमा संरचना होती है। प्रारंभ में केवल एक छत्र बनाए जाते थे, फिर बाद में उसे भी तीन छत्रों में बनाया जाने लगा, तीन लेयरों में बनाया जाने लगा। सातवाहन काल में सात छत्र भी मिलते हैं। स्तूप की परिक्रमा करने के लिए चारों ओर एक रास्ता मिलता है जिसे वृत्ताकार वेदिका कहते हैं। प्रत्येक वेदिका पर तीन प्रतिज्ञाएं लिखी मिलती है। बुद्धम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि।
स्तूप में प्रवेश के लिए चार दिशाओं में द्वार मिलते हैं, उन्हें तोरण कहा जाता था। चार तोरण। तोरण से प्रवेश करने पर स्तूप और वेदिका के बीच में प्रदक्षिणा पथ भी मिलता है। वेदिका के लिए किनारे स्तंभ आलंबन पिंडिका, मतलब ये जो रास्ते के चारों तरफ ऐसे सुरक्षात्मक चीजें मिलती थी, आलंबन पिंडिका कहलाती हैं। गोल चबूतरे के ऊपर स्तूप का जो मुख्य भाग होता है वो मेधी है। मेधी प्राय ऊंचा, इसलिए उतर चढ़ने उतरने के लिए जीना बनाया जाता था, जिन्हें सोपान कहते थे। अब एक नजर देखते चलिए सारी चीजें। ये हर्मिका है, इसी में बुद्ध की अस्थियां रखी जाती थी। ये सिंगल छत्र होता था, बाद में तीन वाले हो गए। ये है पूरा का पूरा स्तूप जिसे अंड कहेंगे। ये नीचे भी यहां पर पवित्र सामग्री, यहां घूमने के लिए ये जो रास्ता है पूरा घूमने के लिए, ये प्रदक्षिणा पथ है, ये प्रदक्षिणा पथ है और ये वेदिका वाला क्षेत्र है, ये प्रदक्षिणा पथ है और ये पूरा का पूरा चारों तरफ सुरक्षा वेदिका। ये तोरण द्वार है जो चार जगह से दिख रहे होंगे आप लोगों को, तोरण द्वार है। और जिस पर ये पूरा स्तूप उठा बना हुआ है उसे मेधी, ये पूरा मुख्य भाग मेधी के नाम से जाना जाता है। तो एक नजर सारी चीजों को देखते चलिए। art and culture थोड़ा कठिन है, फैक्चुअल ज्यादा है, लेकिन कुछ नहीं, दो तीन बार देखते चलेंगे तो चीजें याद हो जाएगी। देखना अभी मैं इसमें से चीजें याद करवा देता हूं। एक तो तोरण द्वार, तोरण द्वार मतलब प्रवेश की बात है। हर्मिका सबसे पवित्र जो कि ऊपर की रचना है, उसके ऊपर हर्मिका में छत्र मिलेंगे, एक भी, तीन भी, सात भी, सात वाहक के समय। जो मुख्य रचना है उल्टा कटोरा जैसा, उसे अंड कहते हैं। प्रदक्षिणा पथ चारों तरफ घूमने के लिए, और यह वेदिका वाला क्षेत्र है, वेदिका वाला क्षेत्र है, और यह एक ऊर्ध्वाधर रूप से उसको सुरक्षा प्रदान करने वाली चीज जिसे अभी हमने यहां देखा था। मेधी प्राय ऊंचा, इसलिए चढ़ने उतरने के लिए जीना बनाया जाता था, जिन्हें सोपान कहा जाता है। ये चढ़ने उतरने के लिए सोपान गोल चबूतरे के मुख्य भाग के रूप में। यहां पर वेदिका के किनारे स्तंभ होते हैं जिन्हें आलंबन पिंडिका कहा जाता है। वेदिका के किनारे स्तंभ मिलेंगे, उन्हें आलंबन पिंडिका कहा जाता है। तो अगर आप केवल दो बार तीन बार चीजों को प्रॉपर देख लीजिए तो अभी के अभी वो सारी बातें याद हो जाएगी।
ओरिजिनली आप देखेंगे तो इस तरीके का आपको स्तूप दिखाई देगा। ये तोरण द्वार को दिखाने की कोशिश है। मौर्य काल के पहले के स्तूप प्राप्त नहीं होते, मतलब मौर्य काल के पहले भी अगर स्तूप हो तो वो नहीं मिलते। साहित्यिक साक्ष्य, अशोक ने पूर्व के आठ स्तूपों में से जो बुद्ध के अवशेषों पर बने थे उनमें सात स्तूपों को तोड़कर उनमें से अस्थि कलश निकलवाए और उन पर 8400 स्तूप बनवा दिए। मतलब आप सोचिए, अशोक ने जो पहले आठ स्तूप थे उनमें से सात को तोड़वा दिया, उसमें से कलश निकाले और लगभग चौरासी हजार स्तूप बनवाए। स्तूप में पहले मिट्टी, ईंट और लकड़ी का प्रयोग, बाद में पत्थर भी होने यूज होने लगे। ज्ञात स्रोतों के आधार पर अभी तक सबसे प्राचीन स्तूप पिपर हवा स्तूप है जो उत्तर प्रदेश में मिलता है। पिपर हवा का स्तूप आप देख सकते हैं, बिल्कुल खंडर में बदलता जा रहा है। भारत में ज्ञात प्राचीनतम स्तूप है ये। इसका निर्माण मौर्य काल में, किंतु कालांतर में इसे शाक्यों के द्वारा बना, मतलब एक तरीके से नवनिर्मित किया गया, लकड़ी से निर्मित, किंतु एक पत्थर पर ब्राह्मी लिखी में एक लेख उत्कीर्ण है जिससे इस स्तूप की मरम्मत शाक्यों द्वारा करवाए जाने की जानकारी है। स्तूप में बुद्ध की अस्थियों के अवशेष आज भी संरक्षित है। मौर्यों की एक राजधानी पिप्पलवन वर्तमान में पीरिया अथवा पीपर हवा के नाम से जाना जाता है। सब चीजें बदल चुकी है इतिहास के इस पूरे के पूरे टाइम पीरियड में। आप देख सकते हैं दुनिया कितनी बदल चुकी है। शायद अशोक आज देखते तो कहते कि उससे अच्छा होता कि मैंने लोगों के कल्याण पर भी काम किया होता, स्तूप कम बनाते हुए बनाए होते और लोगों के जीवन को और बेहतर करने का प्रयास किया होता, क्योंकि अब केवल वह इतिहास के पन्नों में दर्ज और इतिहास के किसी भी समय में खोई हुई बहुत बड़ी एक तरीके से धरोहर जरूर है, लेकिन वह कहीं आज मिलती नहीं है। कई स्तूप खत्म हो गए हैं। सांची का प्रथम स्तूप दो सौ रुपए के नोट पर इसे आपने देखा होगा। मध्य प्रदेश में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा मौर्य सम्राट अशोक के द्वारा निर्मित ईंटों से निर्मित लकड़ी की वेदिका है, चारों तरफ लकड़ी। शुंग काल एक सौ पिचासी ईसा पूर्व से बहत्तर ईसा पूर्व तक में मरम्मत का काम किया गया और पत्थर की वेदिका बनाई गई। तीन स्तूपों का निर्माण, एक विशाल स्तूप जिसे महास्तूप कहेंगे और उसके पास दो छोटे स्तूप है। महास्तूप में भगवान बुद्ध, द्वितीय स्तूप में अशोक कालीन धर्म प्रचारक और तृतीय स्तूप में बुद्ध के दो प्रमुख शिष्य सारिपुत्र महामोदगल्यन के अवशेष हैं।
तोरण द्वारों पर जातक कथाएं, बुद्ध के जीवन की घटनाएं और बौद्ध धर्म के इतिहास की घटनाओं का वर्णन द्वार पर ही किया है। प्रत्येक तोरण द्वार पर दो स्तंभ है जिस पर चार सिंह और चार हाथी हैं। स्तंभ के निचले भाग में दोनों ओर द्वारपाल की मूर्तियां हैं और निचले भाग में भंगिमा पूर्ण मुद्रा में खड़ी शाल भंजिकाओं की मूर्तियां हैं। शाल भंजिकाओं की मूर्तियां हैं जो स्वागत कर रही हैं। सांची का स्तूप अलेक्जेंडर कनिंघम ने खोजा। मौर्य सम्राट अशोक द्वारा निर्मित ईंटों से निर्मित तथा लकड़ी की वेदिका शुंग का काल में मरम्मत हुई थी। तीन स्तूपों का निर्माण है, एक बड़ा और दो छोटे। बड़े में भगवान बुद्ध हैं, द्वितीय में अशोक कालीन धर्म प्रचारकों का है और तृतीय में उनके दो प्रमुख शिष्य जो बुद्ध के थे उनके बारे में या उनकी अस्थियां हैं। तोरण द्वार पर जातक कथाएं, बुद्ध के जीवन की घटनाएं या बौद्ध धर्म के इतिहास की घटनाओं का चित्रण। प्रत्येक तोरण द्वार में दो स्तंभ है जिन पर चार सिंह चार हाथी हैं। स्तंभों के निचले भाग में दोनों ओर द्वारपाल की मूर्तियां और निचले भाग में भंगिमा पूर्ण मुद्रा में खड़ी शाल भंजिकाओं की मूर्तियां हैं। शाल भंजिका का शाब्दिक अर्थ होता है शाल वृक्ष की डाली को तोड़ती हुई। मदनिका और शिला बालिका भी इन्हें कहते हैं। शाल भंजिका पत्थर से बनी एक महिला की दुर्लभ और विशिष्ट मूर्ति है। महिला त्रिभंग मुद्रा में खड़ी है। त्रिभंग मतलब तीन जगह से शरीर मुड़ा हुआ है, जैसे किसी वृक्ष के नीचे उसकी एक डाली को पकड़े हुए हैं, उसके किसी एक डाली को उन्होंने पकड़ा हुआ है। सांची का ये प्रथम स्तूप है जिसके बारे में सांची में दूसरा स्तूप, द्वितीय स्तूप में कोई तोरण द्वार नहीं है। वेदिका पर बहुसंख्यक चित्र उत्कीर्ण है। वेदिका मतलब सीढ़ियों पर। बुद्ध के जीवन से संबंधित चार दृश्य, जन्म, संबोधि, धर्म चक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण का अंकन मतलब जन्म से जुड़ा हुआ, धर्म चक्र जिस समय ज्ञान की प्राप्ति और महापरिनिर्वाण का अंकन है। तो जन्म, संबोधि, धर्म चक्र प्रवर्तन, महापरिनिर्वाण, चार प्रतीक पद्य, पीपल वृक्ष, चक्र और स्तूप के माध्यम से दर्शाने की कोशिश की गई है। सांची का तीसरा स्तूप केवल एक ही तोरण द्वार है। इसमें वेदिका पर भी सुंदर अलंकरण है। यक्ष मूर्तियां, स्तूप पूजा, बोधि वृक्ष पूजा, चक्र स्तंभ, गजलक्ष्मी, नाग, अक्ष, हाथी के दृश्यों का अंकन भी मिलता है। तो इस जो सांची में तीन स्तूप है उसमें प्रथम स्तूप काफी बड़ा है जिसमें भगवान गौतम बुद्ध के बारे में ही सारी चीजें रखी गई है। दूसरे में अशोक कालीन धर्म प्रचारक हैं और तीसरे में जो दो शिष्य थे उनके बारे में बातचीत कही गई है। दूसरे स्तूप में कोई तोरण द्वार बिल्कुल भी नहीं है।
और तीसरे स्तूप में भी कोई केवल एक ही तोरण द्वार है और जो बड़ा स्तूप है उसमें चार तोरण द्वार हैं। यक्ष शब्द का वास्तविक अर्थ होता है जादू की शक्ति। माना जाता है कि यक्ष यक्षिणी भगवान शिव के दास दासियां हुआ करती थी। दैत्य, दानव, राक्षस, यक्ष, गंधर्व, अप्सराएं, पिशाच, किन्नर, वानर, भल्ल, किरात, नाग आदि प्रमुख यक्ष यक्षिणियों के नाम हैं। फिर दूसरा स्तूप है भरहूत का स्तूप, सतना भरहूत में मिलने वाला ये स्तूप मध्य प्रदेश राज्य में सतना जिले में स्थित है। संभवतः पुष्यमित्र शुंग के द्वारा निर्मित। शुंग ने वहां मरम्मत की थी, इसका निर्माण किया होगा। कनिंघम ने ही 1873 में इस स्तूप का पता लगाया। अब केवल अवशेष ही विद्यमान है। तोरण द्वारों पर यक्ष यक्षिणियों की मूर्तियां, जातक कथाएं अंकित है। फिर सारनाथ में भी एक स्तूप है जिसे धमेक स्तूप कहा जाता है। धमेक माना जाता है कि धमेक स्तूप वही स्थान है जहां भगवान बुद्ध ने अपने शिष्य को पहला उपदेश दिया था। धमेक स्तूप की नींव अशोक के समय में रखी गई, लेकिन कुषाण काल में इसका निर्माण हुआ। गुप्त काल में यह पूरी तरह से तैयार हुआ। इस स्तूप को छह बार बड़ा किया गया, इसके बावजूद भी इसकी ऊपरी हिस्सा आज भी अधूरा है। छह बार इसका निर्माण हुआ लेकिन आज भी अधूरा माना जाता है। मौर्यकालीन कला पर विदेशी प्रभाव और भारतीय मिश्रण। तो अभी हम मौर्य काल की बात कर रहे हैं, मतलब सिंधु घाटी सभ्यता के बाद मौर्य काल में आप देख रहे होंगे किस तरीके के एकाश्म स्तंभ लेख थे, शिलालेख थे। शिलालेखों के बाद महल देखा हमने, महल के बाद स्तूप देखे उस जमाने के, और स्तूपों का निर्माण चौरासी हजार स्तूपों का निर्माण किया गया था। अब कुछ ही बचे हैं, कुछ की मरम्मत की गई थी, कुछ को नया किया गया था। मौर्यकालीन कला पर विदेशी प्रभाव और भारतीय मिश्रण। मौर्य काल में धार्मिक पद्धति में नवीन आयामों का समावेश देखा गया। हिंदू, बौद्ध, जैन धर्म, अशोक का धम्म, इनका मिश्रण। अनेक प्रकार की मिश्रित स्थापत्य कला का विकास भी मौर्य काल में हुआ। मौर्य काल में पहली बार खड़ी मुद्रा में विशाल यक्ष यक्षिणियों की मूर्ति मिलती है। मतलब वो खड़ी मुद्रा मतलब स्टैंडिंग स्टेज में यक्ष यक्षिणियों जो कि भगवान शिव के एक तरीके से भक्त या दास दासी माने जाएंगे।
मौर्य राजवंश के प्रथम तीन शासक चंद्रगुप्त, बिंदुसार और अशोक के समय ईरान के एकेमेनियन और ग्रीक मकदूनिया शासकों में मित्रतापूर्ण संबंध था। और जब मित्रतापूर्ण संबंध होंगे तो कलाकारों का आना जाना भी होगा। अतः इन क्षेत्रों की कलाओं का प्रभाव मौर्य काल पर भी पड़ा। स्तंभों पर राजाओं के आदेश और घोषणाओं का उत्कीर्णन पश्चिमी एकमेनियन साम्राज्य में प्रचलित था। तो ये जो स्तंभ थे, इन स्तंभों पर राजा के आदेश, राजा की शिक्षाओं को छापने की जो प्रक्रिया थी वो यहां से ज्यादा एकमेनिया साम्राज्य में मिलती थी। पॉलिशदार सतह और शीर्ष पर जानवरों के उत्कीर्णन की परंपरा एकमेनियन ईरानी स्तंभों में और खरोष्टी लिपि कहीं न कहीं ईरानी लिपि से ही मिलती जुलती है। मौर्योत्तर काल की स्थापत्य कला में जो इंडो ग्रीक या हिंद यवन का मिश्रण मिलता है, आइए जरा देखते हैं। भारतीय स्थापत्य कला के संदर्भ में मौर्योत्तर काल में वैसे तो कोई विशेष परिवर्तन नहीं आया मौर्य के बाद के टाइम पीरियड में, पर इस समय आपको मौर्य काल की कलाओं के अलावा कुछ नवीन कलाएं मिलेगी। इंडो ग्रीक शासकों के प्रभाव से गांधार कला शैली विकसित होती है। अब ये जो इंडो ग्रीक लोग हैं, ये जो इंडो ग्रीक लोग हैं, यह रोमन साम्राज्य के निकट वाले हैं, तो वह रोमन देवताओं के जैसे मूर्तियों को सुंदर करने की कोशिश करेंगे। इसके पहले, इसके पहले अशोक के कार्य में या मौर्य युग में बुद्ध की मूर्तियां शांत स्थिति को दर्शाती थी। उन मूर्तियों में सुंदरता से ज्यादा मूर्ति के हावभाव पर ध्यान दिया जाता था कि उस मूर्ति को देखने पर एक शांत स्थिर चित्त मनुष्य की आकृति बने और उनके शांत मन के अलावा उनकी अलग-अलग मुद्राओं को दर्शाने की कोशिश करते थे। लेकिन जब मौर्योत्तर काल आता है और इंडो ग्रीक या हिंदी हिंद यवन लोग आते हैं तो ये मूर्ति की सुंदरता पर ध्यान देते हैं, उसके हाव भाव पर नहीं गौर करेंगे, बल्कि वह सुंदर दिखनी चाहिए। नाक बहुत सुंदर होगा, आंखों में सुंदरता दिखाई देगी, मूर्ति को देखने पर उसके चित्त के बारे में पता ना चले, लेकिन उसकी सुंदरता का बोध हो पाएगा, उसकी सुंदरता का बोध हो पाएगा। जैसे आजकल मैं देखता हूं कि हमारे जो भगवान हैं उनमें भी बदलाव आ रहे हैं। पहले जब हम महादेव जी को देखते थे तो एक शांत चित्त मूर्ति बनाई जाती थी जो बहुत ही गहरी तपस्या में लीन है। लेकिन आजकल आप देख रहे होंगे कि कई फोटोग्राफ वह शांत चित्त की जगह थोड़ा एग्रेशन दिखाते हुए बनाए जा रहे, तो ये परिवर्तन, ये बदलाव तो वैसा वहां पर भी हुआ होगा। उस जमाने में जो इंडो ग्रीक लोग आए, इन्होंने भी बदलाव किया होगा। इंडो ग्रीक के बाद आए शकों के काल में कुछ प्रमुख अभिलेख प्राप्त हुए जो तत्कालीन वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करते हैं। राजूल का सिंह शीर्ष स्तंभ मिला मथुरा में, शोडास का दामन दान पत्र लेख मिला मथुरा में, नहपान का गुहालेख नासिक में पढ़ा था हमने। याद करिए प्राचीन काल के इतिहास में इंडो यवन के बाद आने वाले जो शासक थे, शक थे, उन शक के अवकाल की बातचीत कर रहे हैं हम लोग। उषावदान या ऋषभ दत्त का गुहालेख नासिक में ही, रुद्रदामन का अंधो कच्छ की खाड़ी गुजरात में, या रुद्रदामन का गिरनार शिलालेख जूनागढ़ में। तो दो नासिक में, दो मथुरा में और दो गुजरात या जूनागढ़ में। हमने देखा था कि शकों के चार केंद्र थे। शकों ने अपने कार्य को मौर्य युगीन शिलालेखों के भांति गुह लेखों, शिलालेखों और आदि के द्वारा सुरक्षित किया। तो इन्होंने सीखा कि कैसे अशोक के दौर में या मौर्य युग में किस तरीके की चीजें हुई थी। तो यदि हम बातचीत करें तो वैसे ही आने वाले राजाओं ने भी वैसे ही अपने कार्यों को अलग-अलग लेखों के माध्यम से संरक्षित किया। शकों ने कभी भी किसी ऐतिहासिक शिलालेख या तथ्यों को नष्ट नहीं किया। तो शकों ने भले ही आक्रमण किए लेकिन तथ्य नष्ट नहीं किए, ऐसे प्रमाण मिलते हैं। मौर्योत्तर काल की एक प्रमुख विशेषता यह रही कि इस काल में मंदिर निर्माण की शैलियों का विकास प्रारंभ हो गया था, जिन्हें गुप्त काल तक आते आते सुव्यवस्थित और पृथक अस्तित्व प्राप्त कर लिया। हालांकि यह विकास कैसे प्रारंभ हुआ इसकी कोई जानकारी नहीं है। मौर्योत्तर काल में विभिन्न विदेशी शासकों के आगमन के कारण बदलाव आए और फिर हम देखते हैं कि इस दौरान मंदिर स्थापत्य कला में बहुत परिवर्तन आते हैं। नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसर शैली और कलिंग शैली ये मंदिरों के अलग-अलग डिजाइनों को दर्शाती है। कुछ जगह पर मंदिर कई मंजिल बनाए जाएंगे, कुछ जगह पर एक ही पूरा ऊंचा मंदिर स्तूप जैसा होगा जिसमें मंजिल नहीं होगी। तो नागर शैली, द्रविड़ शैली, बेसार शैली, ये मंदिरों की शैलियां मिलती हैं। मंदिर स्थापत्य कला, शतपथ ब्राह्मण में मंदिर का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। याद करिए, वेद, ब्राह्मण, उपनिषद हमने चर्चाएं की थी। तो पहली बार शतपथ ब्राह्मण में मंदिर जैसे शब्द का वर्णन मिलता है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में तो ऐसा कोई वर्णन ही नहीं है। मंदिर को तमिल में कोविल कहते हैं, जैसे हम जिसे मंदिर कह रहे हैं। कन्नड़ में देवस्थान और गुड़ी कहते हैं, तेलुगु में आलयम कहा जाता है और मलयालम में क्षेत्रम कहा जाता है। तो अलग-अलग भाषा में मंदिरों के लिए अलग-अलग शब्द का उपयोग किया गया है। तमिल में कोविल, कन्नड़ में देवस्थान या गुड़ी, तेलुगु में आलयम, मलयालम में क्षेत्रम। मंदिर के मूल स्वरूप का विभाजन चार भागों में किया जाता है। मतलब मंदिर में चार भाग, जैसे हमारे घर में चार भाग हो सकते हैं, ड्राइंग रूम हो सकता है, बेडरूम हो सकता है, किचन हो सकता है, तो इस तरीके से ड्रेसिंग रूम हो सकते हैं। तो ये जैसे हम घर के अंदर एरिया नहीं बांटते हैं कि भाई यहाँ पर बैठने की व्यवस्था होगी, यहाँ खाना बनाया जाएगा, यहाँ सोने की व्यवस्था होगी, या फिर वो डाइनिंग टेबल का एरिया होगा, वैसे मंदिर के भी चार भागों में वर्णन किया गया है। सबसे पहला है गर्भगृह, जहां पर मंदिर के अंदर देवी देवताओं की मूर्तियां स्थापित होगी। जैसे अभी हमने स्तूप देखा था तो स्तूप की संरचना में कई चीजें मिलती हैं। फिर दूसरा होता है मंडप, खंभों पर आधारित मंदिर का प्रवेश कक्ष। तो जैसे मान लीजिए कि यहां पर एक मंदिर है तो यह हो जाएगा गर्भगृह, और यहां पर मंडप होगा जिस पर लोग बैठ सकते थे, यहां पर जगह मिलेगी। शिखर, ये मंदिर का शीर्ष कहलाएगा शिखर। और वाहन, मंदिर के अधिष्ठाता देवता की सवारी, मतलब वाहन, या फिर हम कह सकते हैं कि इसके अलावा एक आधार भी हो सकता है। मंदिर के देवता की सवारी को भी यहां बनाया जाता था। तो मंदिर के चार भाग होते थे, गर्भगृह, मंडप, शिखर और वाहन। जैसे कि अगर हम बातचीत करें तो कई जगह पर आप देख सकते हैं, यह मुख्य है गर्भगृह, यह है मंडप। रियल में देखा जाए तो मंडप, कुछ जगह दो दो मंडप भी मिल जाएंगे। ये मंडप, ये अर्ध मंडप, ये शिखर कहलाएगा। ये शिखर में भी ऊपर जैसे कुछ मंदिरों में कलश मिलते हैं, कलश और शिखर के बीच में भी अमाल का मिलता है।
मंदिरों के पूजा गृह के तीन प्रकार थे। पूजा गृह मतलब मंदिरों में एक तरीके से भगवान के प्रति निष्ठा व्यक्त करने वाला, जैसे कि ऐसे मंदिर जिनके गर्भगृह के चारों ओर घूमने की जगह मिले, मतलब आप प्रदक्षिणा लगा सके, ऐसे मंदिरों के प्रदक्षिणा पथ यदि मिले तो उन्हें संधर कहेंगे। अगर प्रदक्षिणा पथ नहीं मिले तो उसे निरंधर कहेंगे। और यदि हर तरफ से प्रवेश मंदिर में हो सके तो सर्वतोभद्र मंदिर कहेंगे। तो मंदिर भी कई टाइप के हैं, उनमें प्रदक्षिणा पथ है या नहीं, उनमें प्रवेश द्वार एक है कि कई प्रवेश द्वार हैं, उसके आधार पर यदि किसी मंदिर में कई प्रवेश द्वार है या कई रास्ते, जैसे एक मंदिर नहीं होता है कि कहीं से भी एंट्री कर सकते हैं, सर्वतोभद्र, प्रदक्षिणा पथ नहीं है तो निरंधर, और यदि मंदिर में प्रदक्षिणा पथ है तो संधर के नाम से जाना जाता है। मंदिर निर्माण की शैली, आप निर्माण की शैली मतलब मंदिर का किस तरीके का निर्माण होगा, क्या वो बहुमंजिला होगा, मंडप कैसा होगा, गर्भगृह कैसा होगा, उसके आधार पर जनरली तीन शैलियां मिलती है और चौथी कलिंग में एक विशिष्ट प्रकार की शैली यहां प्राप्त होती है। तो फिर से अगर हम बातचीत करें तो मंदिर में चार भाग होंगे। चार भाग के अलावा मंदिर पूजा गृह के आधार पर तीन प्रकार के होंगे कि संदर हैं, निरंधर हैं और सर्वतोभद्र हैं। मंदिर के निर्माण की शैलियों पर आते हैं नागर शैली, द्रविड़ शैली और वेसर शैली। काफी अच्छा चित्र है, जरा इस पर गौर करिएगा। चित्र से आपको क्लियर होना चाहिए। और ये मंदिर आपको उत्तर भारत में मिलेंगे। ये मंदिर आप जब दक्षिण भारत में घूमने जाएंगे और इन दोनों का मिश्रण आप देख सकते हैं वेसर शैली में। चित्र पर ध्यान दीजिए तो आपको मंदिर के बारे में बहुत सारी जानकारी स्पष्ट हो सकती है। नागर, द्रविड़ और वेसर शैली।
वेसर या बेसर जिसे हम कहेंगे मिश्रण है वो एक तरीके से। मंदिर निर्माण की शैली में सबसे पहले नागर शैली। नागर शैली के मंदिरों में अगर हम बातचीत करें तो उतनी लंबी जगह, मंडप इतना बड़ा नहीं मिलेगा, एक मुख्य मंदिर होगा, उसके साथ जुड़े कई छोटे मंदिर हो सकते हैं। नागर शब्द का मतलब नगर से निर्मित। सर्वप्रथम नगर में निर्माण होने के कारण, मतलब वास्तविक रूप में यहां पर पहले मंदिर बना, लोगों की आने की तादाद आस्थाओं के कारण बढ़ गई, तो यहां लोग बसने लग गए और एक नगर का निर्माण हो गया। जैसे काशी, जिसे आज बनारस या फिर वाराणसी के नाम से जानते हैं। तो मंदिर निर्माण के बाद शहर बना। तो सर्वप्रथम नगर में निर्माण होने के कारण नागर शैली, हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत, अब जरा ध्यान से देख लीजिएगा, ये पूरा हिमालयी क्षेत्र है, नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा, और यह विंध्य पर्वत है। विंध्य पर्वत के बाद आपको सतपुड़ा और फिर एक तरीके से विंध्य पर्वत मुख्य रूप से मध्य प्रदेश वाले रीजन में मिलेगा। ये विंध्य पर्वत है और नीचे सतपुड़ा। तो ये जो क्षेत्र है भारत का, या ये जो क्षेत्र आपको मिलेंगे, इस क्षेत्र में आपको मंदिर जो मिलते हैं वो नागर शैली के मिलते हैं। हम देखेंगे कि दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली के मिलते हैं। शिखर की प्रधानता, शिखर मतलब बहुत इंपॉर्टेंट, अनुप्रस्थिका या उत्थापन समन्वय, शिखर ऐसा होगा कि सिंगल काफी ऊंचा रहेगा। मंदिर आधार से शिखर तक चतुष्कोणी होता है। मंदिर ऊंचाई में आठ भागों में बांटा जा सकता है। अगर हम नीचे से ऊपर की बात करें तो मंदिरों को कई हिस्सों में बांटा जा सकता है। मंडप गर्भगृह तो उसके भाग हुए, नीचे से ऊपर तक जाए तो मंदिर में कई हिस्से मिलेंगे। जैसे सबसे निचला हिस्सा होगा मूल आधार, आधार के बाद जहां मंदिर का मुख्य मूर्ति मिलेगी वह गर्भगृह मसरक, जो एक तरीके से नींव और चार दीवारों के बेस पर, तो ये आधार घरों में भी होता है बेस, फिर दीवार और यहीं पर मुख्य मूर्ति, तो गर्भगृह मसरक। फिर जंघा, ये जो उसके दीवारें हैं इसको जंघा, कपोत, कार्निस, शिखर, गल गर्दन, वर्तुलाकार आमलक और सबसे ऊपर होता था शीर्ष। इस शैली में बने मंदिर आपको मिलेंगे उड़ीसा में कलिंग मंदिर, गुजरात में लाट मंदिर और हिमालयी क्षेत्र में मिलने वाले अधिकतर मंदिर आपको ऐसे ही मिलेंगे। इस समय जो अयोध्या में मंदिर का निर्माण हो रहा है वो मंदिर भी लगभग इसी नागर शैली के जैसा दिखेगा। महामंडप मतलब मुख्य रूप से मंदिर का वो स्थान जहां भक्तगण बड़ी संख्या में जमा होते हैं प्रवेश प्राप्त करने के लिए। Centre for cultural resource and training. प्रमुख शिल्प शास्त्रों के अनुसार नागर शैली के मंदिरों के आठ प्रमुख अंग हैं। अधिष्ठान, मूल आधार जिस पर पूरा भवन खड़ा होता है। शिखर, मंदिर का शीर्ष भाग अथवा गर्भगृह का सबसे ऊपरी हिस्सा। कलश, शिखर के ऊपर भी एक कलशनुमा संरचना। आमलक, शिखर के शीर्ष पर कलश के नीचे एक वर्तुलाकार भाग, जैसे कि ये शिखर हुआ तो यहां पर और फिर यहां कलश, तो ये है आमलक। ग्रीवा, शिखर का ऊपरी ढलवा भाग, ढलान। कपोत, किसी द्वार या खिड़की, दीवार या स्तंभ का छत, जो मंडप की छत होती है जनरली उससे जुड़ा हुआ भाग। मसूरक, नींव और दीवारों के बीच का भाग जो बचता है वह मसूरक। और जंघा, दीवारों को विशेषकर जो गर्भगृह को घेरती हैं। फिर रिपीट कर रहा हूं, art and culture केवल कठिन इसीलिए है क्योंकि थोड़े फैक्ट ज्यादा हैं, क्योंकि जैसे अभी हमने चौदह शिलालेख पढ़े, फिर एक मंदिर की आठ चीजें पढ़ना तो पड़ेगा। कलेक्टर बनने का सपना है लाल का, बनना है बड़ा अधिकारी, तो थोड़ा मेहनत तो करना पड़ेगी लाल लालियों। देख रहा हूं मैं कई लोगों के मनोबल कमजोर हो रहे हैं, कई लोग पलायन कर रहे हैं। ये वे लोग हैं जो मैदान छोड़ रहे हैं। पर यदि तुम्हारे अंदर है ललक कि हाँ मुझे तो सर बनना ही है, आप बताइए कितना पढ़ना है, मैं पढ़ूंगा, तो समझ जाना कि स्थितियां आईएएस बनने वाली आ गई हैं।
इसलिए लड़ना पड़ेगा। आज की कक्षा काफी लंबे समय से आप लोग कह रहे थे ना कि sir art and culture complete कराइए, मास्टर लगा हुआ है, तुमसे ज्यादा हार्डवर्क कर रहा हूं मैं। सुबह साढ़े छह से क्लास में कंटिन्यू लेते रह रहा हूं, पढ़ रहा हूं, लेकिन अभी भी लगातार पूरी ऊर्जा के साथ खड़ा हूं। तीन चार घंटे कंटिन्यूअसली बोल रहा हूं, तुम्हें समझा रहा हूं। तो आप भी अपने मस्तिष्क को तैयार रख लीजिए कि जब एक मास्टर जो कि पूरी तरह से ना केवल अत्याधिक पैसे कमा रहा है बल्कि स्थापित मास्टर है, लेकिन फिर भी मेहनत कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि आप लोग रिजल्ट दे सके। तो पढ़ना तो पड़ेगा लाल लालियो, भाग नहीं सकते। नई चीजें हो तो भी चलेगा, कम समझ में आ रहा हो तो भी चलेगा, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा। तो अभी लगे रहिए, भगोड़ों के लिए जो दुनिया नहीं बनी है, ये युद्ध तो बना उसी के लिए है। तो ये काफी बेहतर आप समझ पा रहे हैं, एक ही जगह पर सारी चीजों को जमा करना और एक फ्लो बनाना, ये कोई साधारण बात नहीं है। इसीलिए art and culture की मैराथन को इतना टाइम लग गया, क्योंकि उस नजरिए से चीजों को तैयार हम कर रहे थे जिससे कि आप अपना बेहतर परिणाम कर सके। तो नागर शैली के मंदिरों को आप देख सकते हैं, जैसे कोनार सूर्य मंदिर है, जगन्नाथ मंदिर कुछ उड़ीसा में भी इसके प्रभाव मिलते, वैसे तो विंध्य तक मिलता है लेकिन कुछ पर वहां पर भी उदाहरण मिलेंगे। फिर दशावतार मंदिर जो देवगढ़ में मिलता है, छठवीं सदी का विष्णु मंदिर है देवगढ़ में। सांची में भी एक मंदिर मिलता है, पर उसमें आप देखेंगे कि शीर्ष नहीं है, लेकिन जनरली निर्माण लगभग उसी के जैसा हुआ है। तो मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, मंदिर निर्माण की शैलियों के आधार पर पहली नागर शैली हमने देखी, नागर शैली का मतलब हमने समझा, हमने जाना कि इस मंदिर की क्या खासियत होती है, उदाहरण हमने देखे, और मंदिर के नीचे से ऊपर तक के जो आठ भाग होते हैं उस पर भी चर्चाएं हमने की है। अब मंदिर निर्माण की दूसरी शैली है द्रविड़ शैली। धन्यवाद, धन्यवाद राधा सरोज। द्रविड़ शैली कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी, तो कृष्णा नदी, दक्षिण भारत में गोदावरी के नीचे कृष्णा नदी से लेकर ये कन्याकुमारी, ये था विंध्यन। तो विंध्यन से लेकर कृष्णा नदी के बीच में हमें मिलता है बेसर श्रेणी शैली, बेसर शैली के मंदिर। एक तरीके से मिश्रित मंदिर है, नीचे द्रविडियन मंदिर है और ऊपर नागर मंदिर है। द्रविडियन शैलियों के मंदिर की सबसे बड़ी खूबसूरती है बहुमंजिला। अगर आपने एक मंदिर जिससे बहुत बड़ा खजाना मिला था, त्रिवेंद्रम तिरुवनंतपुरम केरल में, याद करिए, तो उस मंदिर को आप देखेंगे कई मंजिला इमारत है और वहां भगवान विष्णु लेटी हुई अवस्था में है। उस मंदिर में जब आप एंट्री करेंगे तो एक अलग ही ऊर्जा का अनुभव होगा और जब आप उनकी मूर्ति को देखेंगे तो इतनी पुरानी होने के बावजूद एक अद्भुत शक्ति आपको वहां महसूस होगी। द्रविड़ शैली की क्या विशेषता है, तो इस द्रविड़ शैली में चार दीवारी, मतलब मंदिर के चारों तरफ पहले तो एक बहुत बड़ा पूरा बाउंड्री वॉल होगा जिसे प्राकार कहेंगे। प्रवेश द्वार विशिष्ट प्रकार का, जैसे वहां तोरण कहते थे स्तूप में, यहां गोपुरम कहेंगे। मंदिर या तो वर्गाकार या अष्टकोणीय गर्भगृह होंगे। फिर पिरामिड नुमा शिखर, नदी मंडप, नदी मंडप मतलब काफी, नंदी मंडप मतलब काफी लंबा मंडप होता है, लंबा मंडप, विशाल संकेंद्रित प्रांगण, बहुत बड़ी जगह, अष्टकोण मंदिर संरचना इसमें शामिल होगी। आप देख सकते हैं नदी मंडप जैसा, मतलब एक लंबा स्ट्रक्चर। तो आप देख सकते हैं मुख्य मंदिर, और वो कई मंजिला है, कई मंजिला। द्रविड़ शैली के अंतर्गत ही नायक शैली का विकास हुआ। नायक शैली मतलब द्रविड़ शैली में ही कुछ विशिष्ट प्रकार, जैसे मीनाक्षी मंदिर मदुरई का, रंगनाथ मंदिर श्री रंगम तमिलनाडु का और रामेश्वरम मंदिर आप द्रविड़ मंदिर में देख सकते हैं। राज राजेश्वर मंदिर तंजावुर में, तटीय मंदिर महाबलीपुरम वाला, विरूपाक्ष मंदिर पट्टडकल का और कैलाशनाथ मंदिर एलोरा का भी कुछ ऐसा ही विशिष्ट प्रकार की मंदिर शैली को दर्शा रहा है। या आप देख सकते हैं कि कई मंजिल बनाया गया है, कई मंजिल। मंदिरों की नागर और द्रविड़ शैलियों में अंतर क्या है, ये कहां से लिया गया है, सरकार की जो भी वेबसाइट है। तो नागर शैली जनरली वर्गाकार आधार पर निर्मित होती थी, द्रविड़ शैली आयताकार। वर्गाकार और आयताकार कई लाल लाली कहेंगे तो ये इस तरीके का है और ये इस तरीके की बातचीत है।
शिखर की संरचना पर्वत श्रृंग के समान है, तो शिखर पर्वत श्रृंग के समान। यहां पर भी शिखर जनरली पिरामिड का मतलब होता है एक तरीके से चारों दीवारों से चीजें जुड़ती हुई आएगी, पिरामिड के समान। शिखर के साथ उप शिखर की ऊर्ध्वरेखीय परंपरा, शिखर का क्षैतिज विभाजन, या कई हिस्सों में शिखर बटा होगा मंजिलों में, और शिखर पर भी मूर्तियां बनाई जाती है, शिखर पर कई मूर्तियां मिलेगी। यहां जनरली मूर्तियों का अभाव होगा। शिखर के शीर्ष भाग पर ऊर्ध्वरेखिक आमलक और उसके ऊपर कलश होगा। आमलक मतलब बीच की जगह और फिर कलश होगा। शिखर के शीर्ष भाग पर कलश की जगह बेलनाकार व एक ओर से अर्धचंद्राकार रचना जिसके ऊपर अनेक कलश स्तूपिकाएं होगी, मतलब कई छोटे छोटे कलश का निर्माण। शिखर सामान्यतः एक मंजिल होगा और शिखर सामान्यतः बहुमंजिल होगा। गर्भगृह के सामने मंडप और अर्धमंडप होंगे। गर्भगृह के सामने मंडप हो जरूरी नहीं है, प्राय शिखरविहीन मंडप चावड़ी या चोलित्री के रूप में स्तंभ युक्त महाकक्ष होगा। द्वार के रूप में सामान्यतः तोरण द्वार, यहाँ विशाल गोपुरम होता है, बड़ा द्वार होता है। मंदिर का सामान्य, मंदिर का एक बाहर प्रांगण छोटा लेकिन बहुत विशाल प्रांगण होते थे इनके। परिसर में जलाशय आवश्यकता नहीं, परिसर में कल्याणी या पुष्करिणी के रूप में बड़े बड़े जलाशय भी मिलेंगे। मंदिर में ही तालाब जैसी रचना। मंदिर प्रांगण में पृथक दीप स्तंभ और ध्वज स्तंभ का विधान नहीं। मंदिर प्रांगण में दीप स्तंभ अलग जगह पर, और वाइस स्टक हो रही है, ठीक है, वाइस डिस्टर्ब हो रही है, वन सेकंड, कोई बात नहीं, एक बार बस एक मिनट में मैं वॉइस को वापस करा रहा हूं, मुझे बताइएगा कि चेंज आया या नहीं। बताइए अब आवाज ठीक आ रहा है? वापिस आएंगे हम अंतर पर, अंतर पर फिर चर्चा करेंगे कि नागर शैली और द्रविड़ शैली में जो मंदिर थे उनमें क्या अंतर था। तो सबसे पहले तो आवाज बता दीजिए कि आवाज अब क्लियर है पूरी तरह से।
बढ़िया। तो अगर हम बातचीत करते हैं तो मंदिर की नागर और द्रविड़ शैली में, जैसे जहां नागर शैली थी वहां पर वर्गाकार जनरली आधार बनता था, द्रविड़ शैली में जो बेस बनता था वो रेक्टेंगुलर होता था। शिखर की संरचना पर्वत के जैसे, लेकिन या प्रिज्म या पिरामिड के जैसे बनती थी। शिखर के साथ उपशिखर की ऊर्ध्वरेखिक परंपरा, शिखर का क्षैतिज विभाजन मतलब कई मंजिलों का बनाना, और उन पर भी मूर्तियां बनाते थे ये लोग, द्रविडियन लोग। शिखर के शीर्ष भाग पर ऊर्ध्वरेखिक आमलक मतलब जो कलश होता है, शिखर होता है, उसके बीच की एक संरचना। शिखर के शीर्ष भाग पर कलश की जगह एक बेलनाकार संरचना बनाई जाती है। शिखर सामान्यतः एक मंजिल या बहुमंजिल होता है। इसके सामने मंडप और अर्ध मंडप होते हैं। इसमें एक नदी मंडप बनाया जाता है। द्वार के रूप में तोरण द्वार, यहाँ द्वार बहुत बड़ा होता है। मंदिर का प्रांगण उतना बड़ा नहीं होता है, यहाँ मंदिर का प्रांगण बहुत बड़ा, इसी में तालाब भी होता था, कल्याण या पुष्करिणी के रूप में जलाशय। प्रांगण में पृथक दीप स्तंभ और ध्वज स्तंभ, मतलब मंदिर के प्रांगण में दीप जलाने के लिए और ध्वज को लगाने के लिए कोई अलग जगह नहीं होती थी, इसमें अलग से चीजें बनाई जाती थी। द्रविड़ शैली की तुलना में कम ऊंचाई, सामान्यतः नागर शैली कम ऊंची होती है मंदिरों में, लेकिन यहां पर जो द्रविड़ शैली बहुमंजिला इमारत के कारण मंदिर काफी ऊंचे होते हैं। बेसर श्रेणी विंध्य पर्वत से लेकर कृष्णा नदी के बीच में, और दोनों शैलियों का मिश्रण होगा। नागर और द्रविड़ शैलियों के मिले जुले रूप को बेसर शैली कहते हैं। बेसर शैली विंध्याचल से लेकर कृष्णा नदी तक बेसर शैली को चालुक्य शैली भी कहते हैं। मंदिरों का आकार से आधार तक गोलाकार या अर्ध गोलाकार। वृंदावन का वैष्णव मंदिर बेसर शैली का उदाहरण है। तो आप देख सकते हैं कि मंडप उतना बड़ा नहीं है पर बहुमंजिला मंदिर बन चुका है। तो कई सारे चेंजेस आपको इस मंदिर में दिखाई देंगे जो ना तो शुद्ध रूप से नागर शैली है ना द्रविड़ शैली है। हम्पी का मंदिर या होयसालेश्वर मंदिर हेलबिडू का, तो नागर शैली समतल छत से उठती हुई शिखर की प्रधानता, मंदिर आधार से शिखर तक चतुष्कोणीय, हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत। बेसर नागर और द्रविड़ का मिश्रण, मंदिरों का आकार आधार से शिखर तक गोलाकार, विंध्याचल पर्वत से कृष्णा नदी। द्रविड़ शैली बहुमंजिला मंदिर, शिखर अपेक्षाकृत चपटा, कृष्णा नदी से लेकर कन्याकुमारी तक।
अगर हम बातचीत करें तो देखना यहां थोड़ा सा गोलाकार संरचना आपको यहां मिलेगी, जो द्रविडियन शैली है, जो वेसर स्टाइल है उसमें वैसा ही स्ट्रक्चर गोलाकार, लेकिन कुछ मंजिल मिल जाएगा। फिर आखिरी होती है कलिंग शैली। प्राचीन कलिंग क्षेत्र या उड़ीसा, पूर्वी बंगाल, उत्तरी आंध्र प्रदेश के कुछ पूर्वी भारतीय राज्य में विकसित। पूर्वी भारतीय राज्य मतलब ये वाला जो हिस्सा है इस जगह पर। विकास का स्पष्ट काल ज्ञात नहीं। उड़ीसा का कोणार्क सूर्य मंदिर इसका बेस्ट उदाहरण है। अब आते हैं मौर्य काल के बाद। तो मौर्य काल में हमने क्या क्या देखा? मौर्य काल में हमने मौर्य काल के दौर के अशोक के द्वारा बनाए गए शिलालेख पढ़े, स्तंभ लेख पढ़े। फिर मौर्योत्तर के काल के बाद में जिस तरीके की गांधार कला आई थी, जिसमें मूर्तियों को सुंदर करने का प्रयास और कुछ स्तंभों को बनाने की कोशिश की गई। फिर मंदिरों को हमने देखा, पर अभी हमने मूर्ति कला पूरी तरह से नहीं देखी। अभी हम स्थापत्य कला या वास्तुकला से ही बातचीत कर रहे हैं। अब आते हैं गुप्तकालीन स्थापत्य कला। तो पहले सिंधु घाटी सभ्यता, फिर मौर्य काल, फिर मौर्योत्तर काल, अब गुप्त काल की हम बातचीत कर रहे हैं। ये शुरू होता है लगभग चौथी शताब्दी से, चौथी शताब्दी ईसा पूर्व से इसका प्रारंभ, और ये भारत का स्वर्णिम युग माना जाता है। मतलब ये केवल और केवल कलाओं का स्वर्णिम युग नहीं है, पूरे भारत का स्वर्णिम युग। यहां पर सबसे चीजें आपको बेहतर दिखाई देगी और सबसे ज्यादा विकास दिखाई देगा। यद्यपि आरंभिक गुप्त शासक बौद्ध, लेकिन मंदिरों की वास्तुकला उत्तरवर्ती गुप्त काल में हिंदू शासकों के संरक्षण में प्रसिद्ध हुई। इतिहासकारों का कहना है कि प्रारंभिक जो गुप्त शासक थे वो बुद्ध धर्म के अनुयायी थे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया और बाद वाले गुप्त शासक हिंदू धर्म के अनुयायी थे, इसलिए उन्होंने मंदिरों का संरक्षण किया। कला की विविध विधाएं जैसे वास्तुकला, स्थापत्य कला, चित्रकला, मृदभांड कला इन युग में सबसे चरम सीमा पर पहुंची। धर्म और कला का समन्वय स्थापित हुआ और कला पर से विदेशी प्रभाव खत्म हुआ। अब भारतीय कलाकारों की चीजें दिखने लगेगी।
गुप्त युगीन वास्तुकला का सबसे बढ़िया उदाहरण है मंदिर। मंदिर के अवशेष इसी काल से हैं। इस अवधि में मंदिरों मंदिरों की वास्तुकला, बौद्ध और जैन कला भी अपने शिखर पर थी। भारत के उत्तरी और मध्य भाग में विष्णु, दक्षिणी भाग में शिव, पूर्वी और मालाबार तट या दक्षिण पश्चिम भाग में शक्ति मतलब देवी देवताओं, देवी से जुड़े हुए मंदिर। तो उत्तर और मध्य भाग में विष्णु देवता से जुड़े हुए मंदिर, दक्षिणी भाग में शिव मतलब भगवान शिव से जुड़े हुए मंदिर, इस युग की, इस समय की सबसे बड़ी कला मानी जाती है। सबसे पहले अजंता, महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास वाघोरा नदी के पास स्थित है। चट्टानों को काटकर बनाए गए बौद्ध गुफाएं भित्ति चित्रकारी के लिए विख्यात। चित्रों में सामान्यतः बुद्ध और जातक कहानियों को दर्शाया गया है। वाकाटक राजाओं हरिसेन के संरक्षण में गुफाओं का विकास 200 ईसा पूर्व से 650 ईस्वी के मध्य, मतलब एग्जैक्ट तारीख नहीं पता, इन 800 वर्षों में कहीं हुआ होगा। ये अजंता की गुफाएं, और लगभग हम कहेंगे कि सभी गुफाओं में, कुछ गुफाओं में मुख्य रूप से केवल बुद्ध की मूर्तियां हैं और कुछ में छोटे-छोटे बुद्ध भिक्षुकों के रहने की जगह भी मिलती है। तो आप देख सकते हैं पूरी तरह से पत्थर को काट कर बनाया गया स्ट्रक्चर है ये। कुल 29 गुफाएं हैं। अजंता की सभी गुफाएं बुद्ध धर्म से जुड़ी हुई है। इन गुफाओं के चित्र में लाल रंग की प्रचुरता है, पर मैं आपको बता दूं कि नीले रंग की भी उपस्थिति है। नीला रंग है पर वो भारतीय नहीं है। ये माना जाता है कि उस समय नीला रंग जो ईरान में प्रसिद्ध था वहां से लाया गया है। 1983 में यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल घोषित किया। चीनी बौद्ध यात्री फायान चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान 380 से 415 ईस्वी में आता है और हेनसांग सम्राट हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान 606 से 647 ईस्वी के मध्य यात्रा का वर्णन उल्लेखित है। फिर है अलोरा की गुफाएं, अजंता से 100 किलोमीटर, लेकिन जहां अजंता की गुफाएं बुद्ध धर्म से जुड़ी हुई है, एलोरा की गुफाएं बुद्ध धर्म के साथ साथ हिंदू धर्म से, जैन धर्म से जुड़ी हुई है। महाराष्ट्र की सह्याद्री पर्वतमाला में स्थित है।
चौंतीस गुफाओं का समूह है, सत्रह ब्राह्मण, बारह बुद्ध और पांच जैन। तो अगर हम बातचीत करें टोटल चौंतीस गुफाओं का वर्णन है। शुरुआत में राष्ट्रकूट वंश के शासकों के द्वारा की गई, लेकिन पूरा निर्माण उनके द्वारा नहीं हुआ। अजंता की गुफाएं केवल बौद्ध धर्म से संबंधित है, जबकि एलोरा की गुफाएं तीनों धर्म से संबंधित हैं। एलोरा की गुफाओं में तीनों धर्म से जुड़े हुए यहां पर मंदिर मिलते हैं। और वो, वो अजंता की गुफाएं जहां सरल बनाई गई हैं, एलोरा की गुफाओं में बहुत उत्कृष्ट वास्तुशास्त्र मिलता है। एलोरा में कुछ प्रमुख गुफाएं, गुफा संख्या दस विश्वकर्मा गुफा कहलाती है। यह बढ़ई की गुफा के नाम से भी जानी जाती है। धर्म चक्र मुद्रा में बुद्ध विराजमान है। उनकी पीठ पर बोधि वृक्ष उकेरा गया है, मतलब धर्म चक्र मुद्रा में बुद्ध को रखा गया है। गुफा संख्या चौदह रावण पर आधारित है। गुफा संख्या पंद्रह दशावतार मंदिर है, भगवान विष्णु के दस अवतार। गुफा संख्या सोलह कैलाश मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। गुफा इक्कीस रामेश्वरम मंदिर है और दो प्रसिद्ध जैन गुफाएं इंद्र सभा और जगन्नाथ सभा गुफा बत्तीस और तैंतीस में है। तो दसवीं गुफा में विश्वकर्मा गुफा भी कहते हैं, बुद्ध धर्म से जुड़ी हुई है। चौदह रावण पर, पंद्रह दशावतार, सोलह कैलाश मंदिर, इक्कीसवां रामेश्वरम मंदिर और दो प्रसिद्ध जैन गुफाएं इंद्र सभा और जगन्नाथ सभा गुफा बत्तीस और तैंतीस में है। फिर है बाघ की गुफाएं। बाघ मतलब मध्य प्रदेश के बाघिनी नदी के तट पर मिलने वाली, पांचवी और छठवीं शताब्दी में निर्मित है। इसमें नौ बुद्ध गुफाएं का समूह है। जैसे अजंता में पूरी बुद्ध गुफाएं हैं, वास्तुशास्त्रीय रूप से अजंता की गुफाओं के जैसी है। सबसे महत्वपूर्ण गुफा रंग महल कहलाती है। बाघ गुफाओं में पेंटिंग आध्यात्मवादी के बजाय अधिक भौतिकवादी है। मतलब यहां पर लोग तपस्या और शांत चित्त के लिए नहीं आते थे, बल्कि एक तरीके से शानो शौकत को दर्शाने का काम करती है बाघ गुफाएं।
इनके निर्माण में भी बेहतर तरीके से चीजों का निर्माण किया गया है। जूनागढ़ की गुफाएं, गुजरात के जूनागढ़ में स्थित बौद्ध धर्म की गुफाएं। असल में यह गुफाएं नहीं हैं, तीन भिन्न प्रकार के स्थल खपरा कोड़िया, बाबा प्यारे और ऊपर कोट। अब ये केवल और केवल अवशेषों के रूप में बचे हैं। ये रहने का एक तरीके से जगह कहलाएगा। मंडपेश्वर की गुफाएं मुंबई के निकट बोरीवली में स्थित है। मोंट पेरीर गुफाओं के नाम से भी पहचानते हैं। परिवर्ती गुप्त काल में ब्राह्मण गुफा के रूप में विकसित नटराज, सदाशिव, अर्धनारीश्वर की मूर्तियां बाद में ईसाई गुफा में परिवर्तित। एलिफेंटा की गुफाएं दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व महाराष्ट्र मुंबई से अंदर जाएंगे। मुख्य रूप से शिव को समर्पित गुफा, मंदिरों का संग्रह संग्रहालय, बहुत बड़ी मूर्ति है शिव जी की, यूनेस्को के विश्व धरोहर में स्थित है और ये भी काफी ज्यादा फेमस है। कोई अंदर लाइट की व्यवस्था नहीं है, लेकिन फिर भी उजाला पर्याप्त रूप से आता है। ये है बहुत बड़ी शिव की मूर्ति, यहां पर है भगवान शिव की मूर्ति। ये एलिफेंटा, आप अगर मुंबई जाएंगे तो आपको नाव से इस जगह पहुंचना होगा। भाजा की गुफा दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व महाराष्ट्र में तबला बजाते हुए महिलाओं के पत्थर की नक्काशी है। भाजा की गुफा। कार्ला की गुफा दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व महाराष्ट्र में भव्य चैत्य हॉल, महासंधिक संप्रदाय बौद्ध धर्म। बादामी का गुफा मंदिर छठी से आठवीं शताब्दी ईस्वी कर्नाटक मालप्रभा नदी घाटी में हिंदू और जैन गुफा मंदिर है। चालुक्य साम्राज्य द्वारा चट्टानों को काटकर बनाई गई हैं और यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल है बादामी की गुफाएं। आप देख सकते हैं उसके अंदर की मूर्ति कला भी। एरन का विष्णु मंदिर मध्य प्रदेश के सागर जिले में एरन का विष्णु मंदिर बिना नदी के किनारे एक वराह की प्रतिमा जिसे के पूरे अंग में चित्रकारी है और एक गरुड़ स्तंभ है। इस पूरे अंग पर चित्रकारी की गई है।
सांची का मंदिर मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में बेतवा नदी पर ब्रिटिश अफसर टेलर ने 1818 में इस मंदिर को मंदिर संख्या 17 कहा जाता था, कहा जाता है। गुप्त काल का प्रारंभिक मंदिर आकार छोटा, छत सपाट और गर्भगृह चौकोर है। सांची का मंदिर, तो सांची में स्तूप भी है और मंदिर भी है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में बेतवा नदी के किनारे टेलर ने ही खोजा इस मंदिर, शायद वही वापिस बता दिया है। ये देवगढ़ का, लेकिन इसका वर्णन अलग किया गया। देवगढ़ ये बिहार के क्षेत्र में आएगा। यह भी एक ज्योतिर्लिंग के रूप में माना जाता है। इसका वर्णन सुधार लीजिएगा। गुप्तकालीन मंदिर वास्तु का सर्वोत्तम देवगढ़ ललितपुर उत्तर प्रदेश वाला है। ये ललितपुर उत्तर प्रदेश वाला है, क्षमा चाहूंगा मैं। ऊपरी भाग नष्ट हो गया है, जहां अन्य मंदिरों में मात्र एक मंडप है, वही दशावतार के इस मंदिर में चार मंडप हैं। शेष शाही विष्णु, गजेंद्र मोक्ष, रामावतार और कृष्णावतार से संबंधित मूर्तियां हैं यहां पर। भूमरा का शिव मंदिर सतना मध्य प्रदेश के शिव मंदिर का मात्र गर्भगृह अवशिष्ट है। गर्भगृह के भीतर एक मुखी शिवलिंग स्थापित है। प्रवेश द्वार पर मकर वाहिनी गंगा और कूर्म वाहिनी यमुना की आकृतियां अंकित है। गर्भगृह के समक्ष मंडप और चतुर्दिक प्रदक्षिणा पथ मिलता है। चोल काल से पहले एक बार यह गुप्त काल के सभी चीजों को एक नजर फिर देख लेते हैं, क्योंकि ज्यादा चीजें हैं तो याद करने में दिक्कत ना आए। सबसे पहले तो अजंता के बारे में हम चर्चा करेंगे। अजंता सभी बुद्ध धर्म से जुड़ी हुई है और अगर हम बातचीत करें तो इसका निर्माण का टाइम पीरियड एग्जैक्टली क्लियर नहीं है, लेकिन वर्णन इसमें मिलता है इनके यात्राओं में। एलोरा की गुफाएं तीन धर्म से जुड़ी है। चौंतीस गुफाओं में सत्रह ब्राह्मण, बारह बौद्ध, पांच जैन की गुफाएं हैं। कुछ महत्वपूर्ण है। दसवीं विश्वकर्मा गुप्त गुफा संख्या चौदह रावण पर आधारित है। फिर बाघ की गुफा, ये भी बौद्ध धर्म से मध्य प्रदेश की गुफाएं हैं। जूनागढ़ की गुफाएं गुजरात की हैं, जो अब अवशेष के रूप में बची हैं बस। मंडपेश्वर की गुफाएं मुंबई में, मंडपेश्वर मुंबई में बोरीवली में, और मुंबई के पास ही एलिफेंटा की गुफाएं भी हैं जो भगवान शिव को समर्पित है। भाजा की गुफाएं महाराष्ट्र में।
कार्ला की गुफाएं महाराष्ट्र में ही, भाजा कार्ला। बादामी गुफाएं कर्नाटक मालप्रभा नदी पर। एरन का विष्णु मंदिर मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश की गुफाओं में अगर हम बात करें तो एरन की मंदिर है, सांची का मंदिर है। फिर यह देवगढ़ उत्तर प्रदेश ललितपुर के पास वाला क्षेत्र है ये। भूमरा का शिव मंदिर मध्य प्रदेश का, अब ये केवल गर्भगृह शेष बच गया है, बाकी कुछ नहीं बचा उसमें। अब अब आते हैं चोल काल की स्थापत्य कला पर। जैसे कि मैंने आपसे कहा था सबसे बड़ा सेगमेंट स्थापत्य कला ही है। स्थापत्य कला कवर होने के बाद बाकी चीजें उतनी कठिन नहीं जाएगी, क्योंकि चित्रकला, संगीत, नाट्य कला या फिर जितनी भी अन्य कलाएं बचती हैं वह केवल कुछ महत्वपूर्ण शब्दों में खत्म हो जाएगी। मूर्ति कला में भी उतनी तकलीफ नहीं जाएगी, लेकिन स्थापत्य कला थोड़ी सी बड़ी है, बहुत ही पर्याप्त है इतनी चीजें। अब आते हैं सिंधु घाटी के बाद मौर्य, फिर मौर्योत्तर काल, फिर गुप्त काल। अब आते हैं चोल काल की स्थापत्य कला। गुप्त काल के बाद स्थापत्य कला के विशेष प्रमाण दक्षिण में केवल चोलों के संदर्भ में मिलते हैं, बाकी भागों में मिश्रित रूप से मिलता है। इसके बाद स्थापत्य कला में व्यापक स्तर पर अंतर दिल्ली सल्तनत, विशेषकर मुगल काल में, क्योंकि दोनों ही विदेशी वंशज थे, तो नए प्रकार की स्थापत्य कला मिली। चोलों ने द्रविड़ शैली को विकसित किया और उसको चरम पर पहुंचाया। राजा राज प्रथम द्वारा बनाया गया तंजोर का शिव मंदिर, जिसे राज राजेश्वर मंदिर भी कहा जाता है, द्रविड़ शैली का सबसे बेहतरीन उदाहरण है। इस काल के दौरान मंदिर में गोपुरम नामक विशाल प्रवेश द्वार का निर्माण होने लगा। मूर्तियों का मानवीकरण, मतलब मूर्तियों में ज्यादा से ज्यादा भाव भंगिमाओं को दर्शाना, चोल मूर्तिकारों की दक्षिण भारतीय कला को महान देन है। चोल कांस्य मूर्तियों में नटराज की मूर्ति सबसे फेमस मानी जाती है। फिर इसके बाद आते दिल्ली सल्तनत काल में स्थापत्य कला। अब यहां पर विदेशी प्रभुत्व बढ़ेगा तो इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला विकसित होगी। भारत और तुर्की के आपसी मिलन से स्थापत्य के क्षेत्र में एक नई शैली का उदय, इंडो इस्लामिक शैली। प्रमुख विशिष्टता, अब मेहराब बनेंगे, गुंबदों का निर्माण होगा। इस शिल्प को अरबों ने रोम से ग्रहण किया था। रोम में ऐसे मेहराब और गुंबद बनाए जाते थे।
मेहराब और गुंबदों के निर्माण से अब स्तंभों के निर्माण की आवश्यकता नहीं होगी और बढ़िया किस्म का चूना अब यूज होगा। अलंकरण के क्षेत्र में तुर्क मानव और पशु आकृतियों का चित्रण नहीं करते क्योंकि कुरान में इसकी मनाही थी। इसके स्थान पर ज्यामिति और फूलों के नमूने मिलेंगे। कुरान की आयतों का भी उत्कीर्णन होगा। सल्तनत काल में स्थापत्य कला के अंतर्गत हुए निर्माण कार्य में भारतीय और ईरानी शैली के मिश्रण मिलते हैं। अब आप देखेंगे कि यहां पर स्तंभ की जगह पर मेहराब बनना प्रारंभ होंगे। सल्तनत काल के निर्माण कार्य जैसे किला, मकबरा, मस्जिद, महल, मीनारों में नुकीले मेहराब, गुंबदों तथा संकरी और ऊंची मीनारों का प्रयोग होगा। मंदिरों को तोड़कर उनके मलबे पर बनी मस्जिद में एक नए ढंग से पूजा घर निर्मित होंगे। सल्तनत काल में सुल्तान, अमीर और सूफी संतों के स्मरण में मकबरों के निर्माण की परंपरा शुरू होगी और इमारत की मजबूती हेतु पत्थर, कंक्रीट और अच्छे किस्म के चूने का प्रयोग होगा। सल्तनत काल में इमारत में पहली बार मेहराब और गुंबद का प्रारंभ होता है। कालांतर में तुर्क सुल्तानों द्वारा हिंदू साज सज्जा की वस्तुएं जैसे कमल बेल के नमूने, स्वास्तिक, घंटियों के नमूने, कलश भी उपयोग किए जाएंगे। अलंकरण की संयुक्त विधि को सल्तनत काल में अरबस्क विधि भी कहा गया है। फिर आते हैं मुगल कालीन स्थापत्य कला। दिल्ली सल्तनत काल में प्रचलित वास्तुकला की भारतीय इस्लामी शैली का विकास मुगल काल में मध्य एशिया की इस्लामी और भारतीय कला का मिश्रित रूप, जिसमें फारसी, तुर्की, गुजराती, बंगाल, गुजरात आदि स्थानों की परंपराओं का मिश्रण। इस काल में पहली बार आकार और अलंकरण की विविधता का प्रयोग, निर्माण के लिए पत्थर से अलग प्लास्टर का प्रयोग होता है। भवन निर्माण में घुमावदार, कोनदार और रंगी मेहराब का इस्तेमाल मुगल कालीन वास्तुकला की पहचान। खुरदुरे पत्थर, लाल बलुआ पत्थर, संगमरमर का इस्तेमाल वास्तुकला के क्षेत्र में पहली बार आकार और डिजाइन की विविधता मिलती है। निर्माण की सामग्री के रूप में पत्थर का प्रयोग, पत्थरों को काटकर फूल पत्ती, बेल बूटे को समेत संगमरमर से जड़ा जाता है। संगमरमर पर जवाहरात से की गई जड़ावट का प्रयोग भी इस काल में होता है। इस तरीके की चीजें अब इस काल में निर्मित होती हैं और बदलाव आने लगते हैं भवनों में। मुगल कालीन कला में गुंबदों को कलश से सजाया जाता है। भवन का निर्माण बड़े पैमाने पर धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों प्रयोजन हेतु बलुआ पत्थर, संगमरमर का बहुत प्रयोग। शिल्पकारों को अपनी कला को अभिव्यक्त करने का अवसर नहीं मिला क्योंकि वे लोग केवल इसी पत्थर का उपयोग कर सकते थे। तो मुगल कालीन स्थापत्य कला का शासकों द्वारा स्वयं निरीक्षण। मकबरों, मस्जिदों का एकीकृत निर्माण पहली बार लोदी शासकों ने किया था, किंतु इसके एकीकरण की पूर्णता मुगल काल में हुई। शाहजहां के काल में उभार वाले गुंबद और अनेक स्तरों वाले मेहराबों का प्रयोग होने लगा।
मुगल वास्तुकला का विकास क्रम प्रारंभ बाबर ने किया, विकास अकबर ने किया और चरम पर पहुंची शाहजहां काल में, औरंगजेब के काल में पतन हो गया। पानीपत और रुहेलखंड में मस्जिदों का निर्माण आरंभ करवाया, दोनों मस्जिद 1526 में। बाबर के शासनकाल में कोई नई शैली या तकनीक को प्रेरित करने के गुण नहीं मिलते। शेर शाह सूरी के विरुद्ध निरंतर सत्ता संघर्ष, इसलिए कला और स्थापत्य कला की ओर अधिक ध्यान नहीं। दीन पनाह नगर की नींव डाली, लेकिन यह भी पूरा नहीं हुआ। शेर शाह स्मारकों का निर्माण कराया दिल्ली में, किला ए कुहना पुराने किले का मस्जिद, पाकिस्तान में प्रसिद्ध रोहतास किले का निर्माण। अपने शासनकाल को चिन्हित करने के लिए अफगान शैली में पटना में शेर शाह सूरी मस्जिद का निर्माण, एक प्राचीन मौर्य मार्ग का पुनर्निर्माण और विस्तार किया, सड़क ए आजम जिसे आज जीटी रोड कहते हैं हम लोग। अकबर द्वारा 1526 में दिल्ली की सत्ता ग्रहण करने के बाद मुगल काल और वास्तुकला का एक तरीके से स्वर्ण युग शुरू होता है। अकबर की कला और स्थापत्य कला के विकास में गहरी रुचि, निर्माण कार्यों की प्रमुख विशेषता लाल बलुआ प्रस्तर का उपयोग, जिसे हम चतुष्कोणीय मेहराब टूडर आर्क के प्रयोग का भी प्रचलन शुरू हुआ। इस टाइप के आर्क का उपयोग इस युग में बढ़ने लगा। इस टाइप के मेहराब मतलब इस टाइप के दरवाजे। आगरा का किला अकबर के शासनकाल के दौरान आरंभ किया गया पहले निर्माण कार्यों में एक है आगरा का किला। अन्य मुगल शासकों द्वारा निर्मित कुछ प्रमुख भवन है। शाह द्वारा शाहजहां द्वारा बनवाई गई मोती मस्जिद, शाहजहां द्वारा बनाया गया दीवान आम, सार्वजनिक दर्शकों का हॉल, ये लाल किले में है। शाहजहां द्वारा बनाया गया दीवान खास, निजी दर्शकों का हॉल, ये भी लाल किले में ही है। फतेहपुर सीकरी के कुछ प्रमुख भवन जो अकबर ने बनाए, बुलंद दरवाजा 1576 में गुजरात पर अकबर का विजय उत्सव मनाने के लिए लालू बाल बालू पत्थर की 40 मीटर ऊंची भव्य संरचना, सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार माना जाता है ये फतेहपुर सीकरी बुलंद दरवाजा। शेख सलीम चिश्ती के मकबरे 1581 में अकबर के द्वारा सफेद संगमरमर की जाली का काम, दीवारों पर अरबी शैली में कुरान की आयतें अंकित। शेख सलीम चिश्ती के मकबरे।
पचीसी आंगन, वह आंगन जहां अकबर शतरंज खेला करता था। हिरन मीनार, अकबर के चहीते हाथी हिरन की याद में हिरन मीनार। यात्रियों के लिए एक प्रकाश स्तंभ के रूप में बाह्य दीवारों पर हाथी के दांत जैसे नुकीले कोने हैं यहां पर हिरन मीनार। अकबर ने वृंदावन में गोविंद देव का मंदिर भी बनवाया, तो वृंदावन में गोविंद देव मंदिर। जहांगीर के शासनकाल के दौरान वास्तुकला की अवनति, क्योंकि चित्रकला और कला के अन्य रूप पर अधिक ध्यान। जहांगीर जो थे वो चित्रकला पर ज्यादा ध्यान दिया, वास्तुकला पर उतना नहीं। शासनकाल के दौरान उसकी पत्नी नूर जहां ने भी कुछ प्रमुख निर्माण योजनाएं ली। लाल बलुआ प्रस्तर के स्थान पर अब शासनकाल के दौरान संगमरमर यूज होने लगा जहांगीर के दौर में। कश्मीर में शालीमार बाग, लाहौर में मोती मस्जिद लाहौर की। एतमाद उद-दौला का मकबरा पूर्ण रूप से श्वेत संगमरमर से बना पहला मुगल निर्माण जिसे नूर जहां ने बनाया था। ताजमहल निर्माण शाहजहां द्वारा बनाए गए। निर्माण बेगम अर्जमंद बानो बेगम या मुमताज महल की स्मृति में। इसमें अलंकरण के लिए सुलेखन, पित्रादुरा के काम, फ्लोर शॉर्टनिंग तकनीक, चार बाग शैली के उद्यान परिसर में पानी के उपयोग सहित मुगल स्थापत्य कला की सभी विशेषताएं। जाली का काम सबसे सर्वश्रेष्ठ है। संगमरमर पर नक्काशियां कम उभार वाली हैं। दिल्ली का लाल किला जो कि एक तरीके से बनाया गया, अंदर वाली चीजें पहले से ही बना दी गई थी। दिल्ली की जामा मस्जिद। जहांगीर के मकबरे का निर्माण उसके पुत्र शाहजहां द्वारा लाहौर में किया गया था। ये लाहौर पाकिस्तान में जहांगीर का मकबरा है। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान मुगल वास्तुकला की अवनति हुई। कट्टरवादिता होने के कारण कला और स्थापत्य कला के विकास में कोई विशेष योगदान नहीं रहा है। तो यदि हम बातचीत करें तो एक तरीके से यहां स्थापत्य कला समाप्त हो जाती है। तो नेक्स्ट क्लास में अब हम देखेंगे स्थापत्य कला के बाद बचा हुआ जितना भी कला है उसको नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कर लेंगे। रिवीजन करते चलिएगा, पढ़ते चलिएगा, क्योंकि अभी इसमें एक क्लास और लगेगी और एक क्लास में पूरा कंप्लीट कर देंगे। art and culture में इतना ही पढ़ के चले जाना बहुत बड़ा बदलाव आ जाएगा। बस एक छोटी सी विनती है कि आप लोग रिवीजन करते चलिएगा और सबसे ज्यादा जरूरी है आप शेयर और लाइक कम कर रहे हैं, वह बढ़ने चाहिए। क्लास कंप्लीट होने तक तो 4000 लाइक हो जाने चाहिए और लगभग व्यू तीस पैंतीस हजार हो जाने चाहिए। चीजें इतनी आसानी से मिल रही हैं, उसका लाभ उठाइए। तो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे आगे की बात।